नमस्कार दोस्तों, welcome back to Jai Jai Ram channel. ये है हमारी आधुनिक जीवन के लिए राम कथा का प्रसारण। देखिए दोस्तों, राम कथा बहुत लोगों ने सुनी है, लेकिन आजकल के डिप्रेशन और एंग्जाइटी के भरे हुए ज़माने में, जहाँ पे एक तरफ वायरसेस का ख़तरा है, एक तरफ पोल्यूशन का ख़तरा है, एक तरफ पॉपुलेशन की प्रॉब्लम है और लोगों की सर्वाइवल के लिए लोग डर रहे हैं, और न जाने ऐसी कितनी सारी इश्यूज़ हैं जिससे एक आम आदमी जूझ रहा है। तो ऐसे में रामायण हमें कैसे मदद करेगी, ये हमें जानना है। अपनी आसपास की सिचुएशंस को देखते हुए, हमारी स्ट्रेसफुल ज़िंदगी को देखते हुए, मैं आपसे एक बात कहना चाहती हूँ कि वैसे तो वाल्मीकि रामायण जो थी वो हम सब जानते हैं कि वाल्मीकि जी ने लिखी थी सबसे पहली रामायण, लेकिन अगर आप वाल्मीकि रामायण को शुरुआत से पढ़ते हैं तो आपको शुरू में ही ये चीज़ पता चल जाएगी कि वो नारद मुनि से ये सवाल पूछते हैं। वाल्मीकि यानी कि रत्नाकर डाकू जो थे पहले, देखिए कितना बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन हुआ एक इंसान में, जो एक डाकू था और डाकू से वाल्मीकि बन गया बंदा, कितना ह्यूज ट्रांसफॉर्मेशन है। और रामायण से नहीं उनका ट्रांसफॉर्मेशन हुआ था। मैं आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ कि रामायण क्यों इम्पोर्टेंट है, अपनी लाइफ को ट्रांसफॉर्म करने के लिए आपको कैसे मदद करती है। उनका ट्रांसफॉर्मेशन हुआ था राम नाम के जाप से। राम नाम में एक ऐसी साउंड एनर्जी है, ये एक ऐसा बीज मंत्र है जो कि लोगों को असेंड करने में, यानी कि अपने हायर सेल्फ से कनेक्ट करने में मदद करता है। चाहे आप कैसा भी करो, उल्टा करो, सीधा करो, आड़ा करो, टेढ़ा करो, सीधा आगे पीछे जैसे करना है करो, काम करते हुए करो, सोते हुए करो, लेटे हुए करो, बैठे हुए करो, चलते चलते करो, जैसे मर्जी करो, पर राम नाम का जितना निरंतर और अधिक से अधिक जाप आप करोगे तो आपके शरीर में एक ऐसी ऊर्जा उत्पन्न होएगी जो आपको पॉजिटिव करेगी और आपको आगे ले जाएगी, ऊपर ले जाएगी। अब कितना समय लगता है इसकी गारंटी तो मैं नहीं ले सकती हूँ। अगर आप वाल्मीकि का भी एग्जाम्पल लें तो एक चीज़ तो आप मानेंगे कि इसमें त्याग की बहुत ज़रूरत है और इसमें विश्वास की बहुत ज़रूरत है। बिना विश्वास के अगर आप नेगेटिविटी के साथ या किसी चीज़ को पाने की लालसा से इसे करेंगे तो जाहिर सी बात है आपका जो मोड है, आपका जो असेंशन की तरफ आप जाना चाहते हैं वो सही है ही नहीं। सीता और राम ट्विन फ्लेम गुरुज क्यों हैं? वो ओरिजिनल ट्विन फ्लेम क्यों हैं? और ट्विन फ्लेम क्या है? ट्विन फ्लेम एक इंडिविजुअल व्यक्ति होता है जिसके अंदर मैस्कुलिन और फेमिनिन एनर्जी दोनों होती है, बर्थ के साथ होती है उनके अंदर। स्टार सीड्स वो होते हैं जिनके अंदर दिव्यांश होता है, जो डीएनए उनका थोड़ा डिफरेंट होता है और लोगों से।
और ये ऐसा इसलिए नहीं कहा जा रहा कि कुछ लोग स्पेशल होते हैं, वो औरों से बेहतर होते हैं, ऐसा नहीं है। जैसा कि मैंने एग्जाम्पल दिया आपको, वाल्मीकि एक डाकू थे, तो अगर एक डाकू से वो व्यक्ति वाल्मीकि बन सकता है और पहली रामायण लिख सकता है, तो इसका मतलब कोई भी कुछ भी कर सकता है, ठीक है। ये आपको आपकी हायर सेल्फ से कनेक्ट कराती है, ये साउंड एनर्जी। और श्री राम तो त्रेता युग में उनका जन्म हुआ था, वो भी उतरते त्रेता युग में। तो आप देखिए उससे पहले भी तो कितने युग आए होंगे। त्रेता युग के ढलते वक्त उनका जन्म हुआ था, तो उससे पहले ना जाने कितने युग आए थे। तो राम नाम जो है वो बहुत पॉपुलर था और उसको बहुत लोग निरंतर जपते थे, स्पेशली वो लोग जो इनर वर्क करते थे। अगर आप गुरु नानक देव जी का जपजी साहब पढ़ेंगे कभी, तो उसमें भी उन्होंने इस चीज़ का उल्लेख किया है। और बहुत से बहुत से ऐसे लोग हैं, बहुत से सीयर्स हैं और सेंट्स हैं, उन्होंने भी इस चीज़ को मेंशन किया है। लेकिन प्रॉब्लम क्या हुई थी, जब अंग्रेज़ भारत में आए तो उन्होंने इस पूरे कॉन्सेप्ट को एक बोगस और एक माइथोलॉजिकल मिथ्या, यानी कि जो शब्द है मिथोलॉजी, वो मिथ्या शब्द से ही बना है। मिथ्या यानी झूठ, ये एक झूठ बोगस बात है, ऐसा कोई इतिहास नहीं है। इतिहास तो बस हमारा ही है जो कि सिर्फ पाँच सौ हजार साल पुराना है। तो नारद मुनि ने ये कहानी इनको सुनाई थी वाल्मीकि को। नारद मुनि कौन है? He is a celestial being, okay, जो कि अलग अलग डायमेंशंस में ट्रैवल कर सकते हैं। भक्त प्रहलाद के गुरु भी नारद मुनि थे। और जैसे मैंने आपको पिछले पार्ट में बताया था, अगर आप योगा का डिग्री कोर्स करते हैं, यानी कि ग्रेजुएशन करते हैं योगा में, योग में, तो आपको नारद भक्ति सूत्र पढ़ने को मिलते हैं, जिसमें काफ़ी ज़्यादा डीप साइंटिफिक नॉलेज है in how to become a better devotee. क्योंकि डिवोशन एक ऐसा रास्ता है जो कि कोई भी अपना सकता है। इसके लिए आपको मंक या नन बनने की ज़रूरत नहीं है, इसको करने के लिए आपको अपनी शादी को तोड़ने की ज़रूरत नहीं है, इसको करने के लिए आपको अपनी प्रोफेशन से निकलने की ज़रूरत नहीं है, इसको करने के लिए आप किसान भी हो सकते हो, आप डॉक्टर भी हो सकते हो, आप पायलट भी हो सकते हो, आपको तो केवल कर्म योग करना है, ठीक है। तो रामायण की कहानी सबसे पहले सुनाई किसने थी? बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है ये ये भी एक छोटी सी कहानी है कि शिव जो थे वो कई बार तपस्या करने के लिए निकल जाते थे और पार्वती अकेले पीछे बैठी होती थी। पार्वती भी बाद में राम नाम का जाप करते करते बहुत इंडिपेंडेंट बन गई थी और पूरी तरीके से ट्रांसफॉर्म हो गई थी। तो उसकी भी एक कहानी है, जब शिव वापस आते हैं ध्यान करके तो देखते हैं वहाँ गणेश हैं और फिर उनका और गणेश का युद्ध होता है। वो हम, मैं फिर कभी बाद में आपको उसको ले जाऊंगी उस पर। तो यहाँ पे क्या होता है कि वो अपना ध्यान करने या अपना अलग रहने चले जाते थे, क्योंकि शिव जी, इंग्लिश में एक वर्ड है हर्मिट, शिव जी जो थे वो वैरागी थे। शिव एक ऐसे वैरागी थे जो हाउस होल्डर यानी कि गृहस्थ जीवन में थे। वो सन्यासी थे लेकिन वो मंक नहीं थे।
तपस्या करना, इसमें सबका हक है, तो शिव वो करते थे। और फिर आपको पता है सती की कहानी थी, और फिर सती जब चली गई दुनिया को छोड़ के तो उसके बाद शिव फिर से बहुत बहुत डीप मेडिटेशन में, बहुत अलग वैराग्य के जीवन में जिए। और फिर वापस पार्वती का जन्म हुआ, सती वापस पार्वती बन के आई। और फिर उन दोनों के बीच में भी एक डायनामिक चला जिसमें पार्वती ने जाके उनको कहा कि मैं ही सती हूँ। उन्होंने कहा नहीं नहीं तुम नहीं हो, मैं मैं किसी के साथ नहीं रहना चाहता। फिर उन्होंने कहा कि मैं तो आपसे प्यार करती हूँ, मैं तो बचपन से आपसे प्यार करती हूँ, मैं जब से मैंने आँख खोली है मुझे तो सिर्फ आप ही का ध्यान रहता है। तो उन्होंने बोला नहीं नहीं देखो तुम राजकुमारी हो, मैं तो एक नॉर्मल आदमी हूँ, मेरे पास एक लंगोट है और एक डंडा है और इतने सारे जानवरों के साथ मैं रहता हूँ, तुम मेरे साथ कैसे रहोगी, तुम तो बहुत बड़े घर की हो, तुम हिमालय की पुत्री हो, राजा हिमालय की बेटी हो। एक बार पहले भी एक राजकुमारी से शादी हुई थी उनकी और उनका ये हाल हुआ था। तो पार्वती ने कहा कि पिछले जन्म में मैंने मरने से पहले, मृत्यु से पहले मैंने यही कहा था कि अगले जन्म में मैं एक ऐसे घर में पैदा होंगी जहाँ पे मेरे शिव का कोई अपमान नहीं करेगा। मेरे पति थोड़े अलग हैं, दुनिया से अलग हैं, अपनी दुनिया में रहते हैं, मस्त रहते हैं, सबसे प्यार करते हैं, तो उनको एक्सेप्ट करेंगे मेरे घर वाले। ये मेरा प्रण था और ये कह के मैं आग में कूदी थी, तो वही अब मैं दूसरा रूप लेकर आई हूँ। तो शिव ने बोला नहीं, क्योंकि शिव का दिल बहुत टूटा हुआ था उस वक्त, वो बार बार एक ही तरीके के दुख से नहीं गुजरना चाहते थे, जहाँ पे उनके बालों से लेके, उनके कपड़ों से लेके, उनकी चाल ढाल से लेके, उनके हर चीज़ को क्रॉस क्वेश्चन किया गया था पिछली शादी में, तो वो बहुत दुखी थे उस बात से। और शिव और पार्वती के बीच में एज गैप भी आ गया था, तो उन्होंने ये भी बोला कि तुम क्यों अपने जैसा कोई लड़का क्यों नहीं ढूंढ लेती, किसी साहूकार से शादी कर लो, किसी बिजनेसमैन से कर लो, किसी और राजा के बेटे से कर लो, मुझसे ही क्यों करनी है, देखो कैसे रहोगी तुम मेरे साथ, मेरे गले में सांप रहता है, मेरा नंदी बैल है, मेरी ऐसी लाइफस्टाइल है। तो ये सब उनके बीच में हुआ था और पार्वती ने बहुत तपस्या की थी। तपस्या करना बहुत ज़रूरी है दोस्तों, क्योंकि तपस्या करने से आप अपनी रियलिटी में चले जाते हो, आप हो कौन आप ये जान लेते हो, ठीक है। तो ये जब अंग्रेज़ यहाँ पर आए, इन्होंने एक ऐसा सिस्टम बनाया जिसमें तपस्या और वेद और उपनिषद और किसी भी चीज़ की बात ही नहीं होती थी। महाभारत रामायण तो उन्होंने मिथ्या करार दे दी और कहा ऐसा तो कुछ हो ही नहीं सकता, ये कोई हिस्ट्री विस्ट्री नहीं है, ये सब झूठ मूठ की you know अनशंट कहानियाँ हैं, इसको हटाओ। और जब वो यहाँ आए थे तो उनको ये तक नहीं पता था कि पृथ्वी सूर्य के चक्कर काटती है या सूर्य पृथ्वी के चक्कर काटता है, कुछ भी नहीं पता था उनको, ठीक है। यहाँ पे आए तो शौक हो गए कि बच्चे बच्चे को भी नौ ग्रहों के नाम पता है।
भारत का लेवल ये था, एक सोने की चिड़िया कहलाया जाता था, इतना समृद्ध राष्ट्र था। यहाँ पे हर कोई वेजिटेरियन था, यहाँ पे हर कोई वेदों की पढ़ाई करता था, यहाँ पे हर इंसान अपने जीवन को तब तक बहुत अच्छे से जी रहा था। हो सकता है कि उस वक्त भी कुछ ना कुछ फ्लॉ रहे होंगे, लेकिन उनके आते वक्त तो ऐसा नहीं था। भगवान बुद्ध ने भी यहाँ पे बहुत काम किया था, गुरु नानक देव जी ने काम किया था, मीरा ने काम किया था, रहीम ने काम किया था, कबीर ने काम किया था। बहुत सारे ऐसे मेजर मेजर टीचर्स और मास्टर्स यहाँ पे पैदा हुए हैं कि जिनकी बराबरी तो कोई कर ही नहीं सकता, you know, सोचना तो दूर की बात है। सभी मास्टर्स ने राम नाम की महिमा के बारे में काफ़ी डिटेल में बताया है जितना उनको लगता है, क्योंकि ये भी एक हर किसी को मिलने वाली चीज़ नहीं है। रामायण तो बहुत लोग सुनते हैं, बहुत लोग कहते हैं, लेकिन कितने लोगों का ध्यान जाता है उसमें डीपली, कितने लोग फोकस होते हैं, बहुत कम। लेकिन इतनी हैरानी की बात है कि अब इतने सालों के बाद जब 2020 में वायरस आ गया पूरे वर्ल्ड में और भारत में लॉकडाउन हुआ, तो रामायण एक ऐसा टेलीविज़न सीरियल बना जिसकी व्यूअरशिप सबसे ज़्यादा है अब तक की। मतलब विदेशों के कुछ ऐसे शोज़ थे जो कि कुछ मिलियन इतने व्यूज़ में थे, लेकिन रामायण के बराबर कोई जा ही नहीं सकता क्योंकि व्यूज़ का रिकॉर्ड इतना ज़्यादा हाई है। तो इतने लोगों ने, पूरे विश्व के जितने भी लोग थे, सबने इंटरेस्ट के साथ रामायण को फिर से देखा और एक ज्योति सी जग गई और लोगों को, यानी कि यूथ को खास तौर से थोड़ा सा इसमें इंटरेस्ट ज़्यादा हो गया और जागने लगा। यूथ जो वैसे हर चीज़ को ट्रोल करती है, एक रामायण ही ऐसा सब्जेक्ट था जिसको लोगों ने, इंडिया की यूथ ने ट्रोल तो किया ही नहीं बल्कि कैरेक्टर्स को लेकर ट्रोलिंग करते थे, जैसे कि शूर्पणखा की ट्रोलिंग करने लग गए या रावण की ट्रोलिंग करने लग गए। तो इस तरीके से एक आधुनिक युग में भी रामायण को इतना प्यार मिला, इतना प्यार मिला कि लोगों के दिल में फिर से बस गई रामायण। लेकिन फिर क्या हुआ, वापस से लॉकडाउन ख़त्म हुआ, दोबारा से वही ज़िंदगी शुरू हो गई और फिर से लोग उस चीज़ में अपनी अपनी दुख भरी ज़िंदगी में कह लो या हार्ड वर्क भरी ज़िंदगी में या स्ट्रेसफुल ज़िंदगी में, इतना स्ट्रेस है लाइफ में लोगों के, उसमें दोबारा से घुस गए। तो दोस्तों यहाँ पे तो ये अटेम्प्ट किया जा रहा है कि किस तरीके से आप रामायण को एक साइंटिफिक डॉक्यूमेंट और एक हाई वाइब्रेशनल कंटेंट और एक एजुकेशनल टेक्स्ट की तरह आप इसे देखेंगे और इसके अंदर जो रस है, जो कहानी का एक रस होता है, उसके थ्रू आप चीज़ों को अंडरस्टैंड करेंगे और अपनी लाइफ में भी देखेंगे कि कैसे मैं यहाँ पे एक ड्यूटी बाउंड पर्सन की तरह काम करूँ, यहाँ पे मैं सेल्फिश ना हूँ, यहाँ पे अगर मुझे किसी ने आज्ञा दी है तो इसे कैसे निभाऊँ, यहाँ पे अगर कोई राक्षसी प्रवृत्ति का व्यक्ति मेरे सामने आ जाए तो कैसे बिहेव करूँ। तो रामायण से हम बहुत कुछ सीख सकते हैं। गुरु की रिस्पेक्ट कैसे करूँ, छोटे बच्चों को हम क्या सिखाएं, एनिमल्स को हम कैसे ट्रीट करें, पर्यावरण को हम कैसे देखें, अपनी जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं उनको कैसे निभाएं, एक हाउस होल्डर भौतिक सांसारिक जीवन में रहते हुए कैसे हम अपने आप को इन सांसारिक कलेशों से और पचड़ों से और अटैचमेंट से बाहर निकाल के डिटैच्ड जीवन जिए, जो कि बहुत ही हेल्दी भी हो सकता है। तो सबसे पहले व्यक्ति वो कौन थे? तो शिव और पार्वती पे वापस आते हैं। तो शिव चले जाते थे तपस्या करने, ध्यान करने, काफ़ी काफ़ी लंबे समय के लिए जाते थे। तो पार्वती पीछे से थोड़ा बोर होती थी और सोचती थी यार अगली बार आएंगे तो मैं इतनी आसानी से उसे जाने नहीं, उन्हें जाने नहीं दूंगी। और ऐसा ही हुआ, शिव वापस आए और पार्वती ने उनसे बोला कि इस बार मैं आपको इतनी आसानी से जाने नहीं दूंगी। तो वो बोले अच्छा ठीक है बाबा, नहीं जाऊंगा। लेकिन अंदर ही अंदर शिव जो थे वो राम नाम का निरंतर जाप करते थे। शिव जी का हमेशा ध्यान और जाप में ही हमेशा फोकस रहता था। तो वो ऐसे ही ध्यान में बैठे थे या जाप कर रहे थे। तो पार्वती ने उनसे पूछा कि एक बात तो बताइए, आप हर वक्त क्या ध्यान करते हैं, किसका जाप करते हैं? आप तो खुद देवों के देव हैं, आप तो खुद महादेव हैं, तो आप किसकी पूजा करते हो और आपको क्या ज़रूरत है कुछ ध्यान करने की या जाप करने की? पूरी दुनिया तो आप ही का नाम लेती है, ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय कहती है। तो शिव जी ने बोला ऐसा ऐसा होगा, लोग लेते होंगे, लेकिन मुझे भी अपने ऊपर वर्क करना होता है ताकि जो मेरी एनर्जी है वो मेंटेन्ड रहे, या मेरी एनर्जी जो है वो हाई वाइब्रेशंस में ही रहे हमेशा, लोअर फ्रीक्वेंसी से या लोअर वाइब्रेशन से मेरा कोई कांटेक्ट ना होए, ठीक है। तो इसीलिए मैं हमेशा प्रैक्टिस करता हूँ। अगर आप ऑनलाइन जाएंगे कभी यूट्यूब पे और आप राम नाम के जो प्रैक्टिशनर्स हैं उनसे उनके वीडियोस देखेंगे तो आप देखेंगे और आपको हैरानी भी हो सकती है शायद, मैं तो ये सब सर्च करती रहती हूँ तो मुझे आपको हैरानी नहीं होती, लेकिन ऐसे भी लोग हैं जो राम नाम लिखते हैं और बैंक में जमा करते हैं अपना लिखा हुआ, राम नाम बैंक भी है एक। और ऐसे भी लोग हैं जो इतना जाप करते हैं डेली और अपने जाप को करने से जो उनको फील होता है, जो उनकी लाइफ में चेंजेस आए हैं उसके बारे में मेंशन करते हैं। और मैं किसी अभी टीचर की, मास्टर की बात नहीं कर रही हूँ, मैं रेगुलर लोगों की बात कर रही हूँ। आप ऐसे वीडियोस देख सकते हैं, बहुत सारे हैं। तो लोग बताते हैं कि मैं जब से राम नाम जपना शुरू किया है मुझे एक अलग सा ही लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस आ गया मेरे ऊपर, मैं डिटैच हो गया हूँ बेकार की बातों से, फालतू की चीज़ों में मेरा इंटरेस्ट नहीं रहता, मेरा तो बस यही मन करता है कि मैं किसी ना किसी बहाने से राम नाम जपता रहूँ, किसी ना किसी रीज़न से मैं बस राम नाम जपता रहूँ, किसी और चीज़ में मुझे मज़ा आता ही नहीं। इसमें हाउस वाइफ्स हैं, इसमें स्टूडेंट्स हैं, इसमें हर तरह के लोग हैं। और ऑब्वियसली अगर राम नाम बैंक में इतने लोग जमा कर रहे हैं अपनी लिखी हुई पुस्तिकाएं, तो जाहिर सी बात है लोग तो कर ही रहे हैं ना इसे काफ़ी डीपली।
तो ऐसा क्यों है? तो पार्वती जी ने भी उनसे ये क्वेश्चन पूछा कि आप क्या जपते हैं हर वक्त, किसका नाम जपते हैं, आप क्या सिमरन करते हैं? तो उन्होंने जवाब दिया, राम राम रमति रमे रमे मनोरमे सहस्त्र नाम ततुल्यम राम नाम वर्णने। तो इसका मतलब है कि ये जो मंत्र है, राम नाम एक तारक मंत्र है, एक बीज मंत्र है। ये जवाब वो अपनी पत्नी को देते हैं। इस नाम को जपने से एक अलग सा ही आनंद मिलता है। इसको आप जितना जपोगे, जितना आप जपते जाओगे, जपते जाओगे, जपते जाओगे, और ये एक साइंटिफिक चीज़ है, ये कोई रिलीजियस चीज़ नहीं है। मुझे पता है मेरे इस चैनल पे काफ़ी यंग लोग भी आ रहे हैं आजकल, उनका बड़ा ध्यान रहता है और वो मुझसे रामायण के बारे में पूछते हैं। और हैरानी की बात तो ये है कि भारतीयों से ज़्यादा विदेशियों का इसमें इंटरेस्ट है, क्योंकि मेरे और भी यूट्यूब चैनल्स हैं जहाँ पे मेरे स्टूडेंट्स हैं काफ़ी, तो वो जब रामायण की मैं उन्हें कहानी सुनाती हूँ या कोई भी बात उनसे राम नाम से रिलेटेड करती हूँ तो उनको इतना इंटरेस्ट आता है। तो मुझे ऐसा लगता है कि इनका इंटरेस्ट के पीछे रीज़न है ज़रूर। हो सकता है पिछले जन्मों में इन्होंने बहुत ज़्यादा इसको जपा हो और अब विदेश में जन्म लेने के बावजूद भी इनको इंडिया से रिलेटेड या जो ये ईस्टर्न, हम कहते हैं कि ईस्टर्न वर्ल्ड में ये चीज़ है, इससे रिलेटेड चीज़ों में इंटरेस्ट है और उसमें टॉप में आता है रामायण और महाभारत। क्यों सबसे ऊपर रामायण की कहानी आती है? एक तो श्री राम और सीता की जो लव स्टोरी है, जो उनकी प्रेम कहानी है, वो बहुत ही ज़्यादा यूनिक है। ऐसी प्रेम कहानी तो किसी की मैंने सुनी ही नहीं, ना किसी की हमने कहीं देखी होगी। ऐसा क्यों है? क्योंकि वो दोनों मिशन ओरिएंटेड थे, वो दोनों कर्तव्य परायण थे और वो दोनों इतने प्योर थे, इतने ऑथेंटिक थे दोनों, इसीलिए वो दोनों एक दूसरे के वर्दी थे, एक दूसरे के लायक थे और एक दूसरे से ऐसा प्यार करते थे कि कोई और नहीं कर सकता। उनको एक दूसरे से कुछ चाहिए नहीं था कभी रिटर्न में, ठीक है। वो एक दूसरे के बेस्ट सपोर्टर थे और वो ये भी नहीं कहते थे कि हे तुम अपनी ज़िंदगी जीना बंद कर दो मेरे वजह से। जैसे आजकल के रिलेशनशिप्स में और कपल्स में होता है कि हस्बैंड और वाइफ एक दूसरे के जेलर बन जाते हैं, एक दूसरे को जेल में डाल देते हैं, कोई फ्रीडम नहीं, कोई स्पेस नहीं, कोई ट्रस्ट नहीं, कुछ नहीं। और दोनों की कोई ऐसी हॉबीज़ भी नहीं होती जो एक दूसरे को अपलिफ्ट करें, क्योंकि आजकल का कल्चर हो गया है क्लब्स जाना, पार्टीज़ करना, रातों रातों को म्यूज़िक सुनना और तरह तरह के नशे करना, खाने में नॉनवेज खाना और खाने में और भी तरीके के जंक फूड्स खाना, जो कि हमको लो वाइब्रेशन में ले जाते हैं। नाचने गाने से, इंजॉयमेंट करने से किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम ये है कि उसके साथ ये जो राक्षसी थी चीज़ें लोग जोड़ देते हैं कि अगर कोई पार्टी हो रही है तो उसमें शराब ज़रूर होएगी, कोई पार्टी हो रही है तो उसमें कोई ना कोई नशे की चीज़ें होंगी, कोई डांस हो रहा है, कुछ फंक्शन हो रहा है तो वहाँ पे बहुत सारा नॉनवेज खाना डाला जाएगा और बहुत सारा जंक फूड डाला जाएगा और बहुत सी ऐसे म्यूज़िक, ऐसे सॉन्ग्स होते हैं जिनके लिरिक्स ही सुन के लगता है कि ये बोल क्या रहे हैं।
क्या वर्ड्स यूज़ कर रहे हैं। वुमेन ऑब्जेक्टिफिकेशन इतना होता है, औरत के शरीर को, जैसे ये आइटम सॉन्ग्स होते हैं, इसमें औरत की बॉडी को कैसे देखा जाता है, उसकी बॉडी को बॉडी की तरह नहीं देखा जाता, उसकी बॉडी को एक एडवर्टीजमेंट की तरह देखा जाता है। तो देखिए, नृत्य तो सभी करते थे, अप्सराएं करती थी, गंधर्व करते थे, खुद शिव एक नटराज है, उनका नाम ही नटराज है, ठीक है। ऐसा कौन सा व्यक्ति नहीं है जो नृत्य नहीं करता। किसी छोटे बच्चे को देखिए, छोटे बच्चे कैसे फ्री स्पिरिटेड होते हैं, हमेशा डांस करते हैं। हर शादी में, हर अच्छे फंक्शन में, होली से लेके दिवाली से लेके, इसमें माहौल ही ऐसा होता है जिसमें कि डांसिंग और सिंगिंग की जाती है। लेकिन अगर उस डांसिंग और सिंगिंग को आप एक अभद्र रूप दे दो, एक फेमिनिन को, एक फीमेल को एक सेक्सुअल ऑब्जेक्ट की तरह ट्रीट करो, तो फिर वो अपने आप ही लोअर फ्रीक्वेंसी में चला जाता है सारा माहौल, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है यहाँ पे कि अगर आप राम नाम लगातार जपते हो ना, तो ये बातें जो मैं आपको बोल रही हूँ, ये सिर्फ आप सुनोगे नहीं, आप इसे महसूस भी करोगे और आपको फील होएगा कि हाँ, वाकई में हम लोग जिस कल्चर में रह रहे हैं, ये culture it's not a respected culture और रिस्पेक्टफुल कल्चर। इस कल्चर में बहुत से लूप होल्स हैं, इस कल्चर में बहुत सी कमियां हैं, और ये कमियां कहाँ से आई हैं ये जानना आपके लिए ज़रूरी हो जाएगा। आप इसकी हिस्ट्री में ज़रूर जाओगे और रिसर्च करो करोगे कि ये भारत में आया कैसे ये सब, क्योंकि भारत एक ऐसा देश है जो कि एक इंस्पिरेशनल हिस्ट्री है इसकी बहुत ज़्यादा। लेकिन क्या हो गया कुछ सालों में, पिछले कुछ सालों में, पिछले हज़ार सालों में कह लो या कितने भी सालों में, कि इतना बुरा हाल हो गया। तो राम नाम जपने से क्या होता है कि आप चाहे एजुकेटेड हो चाहे ना हो, उससे फ़र्क नहीं पड़ता। वैसे भी ये जो डिग्रीज होती हैं, कॉलेज की डिग्री हो गई या स्कूल का की सर्टिफिकेट हो गया या मास्टर्स की डिग्री हो गई, ये हो गया, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैं ऐसे भी लोगों को जानती हूँ जिन्होंने मास्टर्स करी साइकोलॉजी में और ख़ुद अपना साइकेट्रिक ट्रीटमेंट करा रहे हैं। ऐसे भी लोग हैं जो बहुत ज़्यादा साइकेट्रिस्ट के पास जा जा के दवाइयाँ खा खा के और बीमार हो गए, जबकि वो एक अच्छे इंसान है, ओवरऑल उनका दिल अच्छा है, उनके अंदर मासूमियत है, उनके अंदर इनोसेंस है, लेकिन कोई ऐसा वे नहीं था उनके पास बचपन से जहाँ पे स्पिरिचुअलिटी को हायर इम्पोर्टेंस दी गई हो। इम्पोर्टेंस दी गई तो वही सिर्फ मटीरियलिस्टिक चीज़ों को, तो ज़्यादा मटीरियलिस्टिक चीज़ों के साथ अटैचमेंट होने की वजह से भी इंसान आज की डेट में दुखी है। अगर कोई एक घर भी ले लेता है तो उसको फिर दूसरा चाहिए, अगर कोई एक गाड़ी ले लेता है तो उसको फिर दूसरी चाहिए, अगर कोई सर्टेन अमाउंट कमाता है महीने में तो उसको उससे कभी उसका पेट नहीं भरता। उसके पास जो भी चीज़ें हैं, अच्छी हैं, भली हैं, पुरानी हैं, नई हैं, जैसी भी हैं, वो जो भी करता है वो हमेशा दूसरों के अप्रूवल के लिए और दूसरों के वैलिडेशन के लिए करता है। इसमें बहुत ज़्यादा आता है ब्रांडेड चीज़ें।
ब्रांडेड चीज़ें यानी कि मैंने फलानी कंपनी का फलानी लेबल का सामान लिया है तो मैं बहुत अमेजिंग हूँ और मैं देखो क्या हूँ, फिर शो ऑफ करना, ये करना, वो करना, ये सब राक्षसी हरकतें हैं जो कि ईगो से जुड़ी हुई हैं। और अनजाने में बहुत से मासूम लोग इन चीज़ों को अडॉप्ट कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा स्ट्रेस्ड आउट हो जाते हैं। ठीक है, तो फिर शिवजी ने पार्वती से ये बोला, श्री राम राम रमते रमे रमे मनोरमे सहस्त्र नाम ततुल्यम श्री राम नाम वर्णने। तो वो उनको कहने लगे कि सुनो, अब मैं तुम्हें एक कथा सुनाऊंगा, एक कहानी सुनाऊंगा, रामायण की कहानी सुनाऊंगा। इनफैक्ट पार्वती को भी राम नाम जपना उन्होंने ही सिखाया। तो ये वो कॉन्वर्सेशन है दोस्तों जहाँ पे ये हुआ है, और ये भी कॉन्वर्सेशन आप इंटरनेट में पढ़ सकते हैं। इंटरनेट एक ऐसी जगह है दोस्तों जहाँ पे अच्छी चीज़ें भी हैं और बुरी चीज़ें भी हैं। आपको क्या ढूंढना है ये आपके ऊपर है। जैसे जैसे आपकी अंदर की वाइब्रेशन चेंज होती जाएगी ना, वैसे वैसे जो कंटेंट आपको दिखाया जा रहा है वो भी चेंज हो जाएगा। आप शायद नहीं जानते, लेकिन हम जो भी इंटरनेट पे करते हैं, हमारी जो भी एक्टिविटीज़ होती हैं वो एक तरीके से रिकॉर्ड हो जाती हैं, जिससे हमारा एक सेट पैटर्न बन जाता है और फिर उसी चीज़ से रिलेटेड चीज़ें हमारे को दिखाई जाती हैं। तो जैसे जैसे इंसान की वाइब्रेशन बढ़ती है, वो अलग अलग चीज़ों को रिसर्च करता है, तो जो कंटेंट उसको मिलता है यूट्यूब से या गूगल से या फेसबुक से, वो भी अपने आप बदल जाता है। अगर आपको इस बात पे यकीन ना हो तो आप किसी भी रैंडम इंसान के फेसबुक एड्स को देखिए या यूट्यूब पे उनको क्या दिया जा रहा है कंटेंट, ये देखिए, वो आपके कंटेंट से अलग ही होगा। जो लड़की बहुत सी फैशनेबल चीज़ें देखती है या बहुत ऐसी मतलब इंटीरियर डिज़ाइनिंग की चीज़ें देखती है, उसको हमेशा उस तरीके के एड्स दिखा दिखाए जाते हैं, ठीक है, या उस तरह का कंटेंट उसके फ़ोन में आपको नज़र आएगा। जो लोग बहुत ही ज़्यादा लो वाइब्रेशनल कंटेंट देखते हैं, फिर उनको उसी तरह की चीज़ें नज़र आती हैं, राइट। तो शिवा ने पार्वती को भी राम नाम जपना सिखाया और उन्होंने बोला कि पार्वती तुम भी राम नाम जपो, तुम जितना राम नाम जपोगी तुम देखती जाओगी धीरे धीरे तुम्हारी कैसे पूरी की पूरी काया पलटेगी। और वैसे भी पार्वती जी ने क्या किया था, उन्होंने बहुत ज़्यादा तपस्या की थी और उस तपस्या के बाद शिव का जो ध्यान है उनकी तरफ वापस आकर्षित हुआ और फिर शिव ने ही जाके उनको प्रपोज किया और उनसे शादी करी। लेकिन वैरागी थे शिव जी, वो बिना अकेले रहे, बिना ध्यान करे, बिना नाम जपे वो नहीं रह सकते थे। तो इसीलिए जब वो थोड़े हो जाते थे you know दीन दुनिया की चीज़ों से, दुनियादारी की बातों से, तो फिर वो कहीं कुछ दिनों के लिए चले जाते थे, फिर आते थे, फिर जाते थे, ये उनका चलता था काफ़ी टाइम। तो उन्होंने जब सिखाया उनको, तो एक ये बड़ी अच्छी सी फ्रेज है, सहस नाम सम सुनी शिव बानी, जपी जय पिय संग भवानी। तो जब सहस नाम क्या हुए, वही जो मैंने आपको बताया, सहस्त्र नाम ततुल्यम श्री राम नाम वर्णने। जब उन्होंने शिव के मुंह से ये बात सुनी तो उसके बाद वो भी अपने पिय संग, जपी जेई पिय संग भवानी, उन्होंने भी जपना शुरू कर दिया। तो यहाँ पे शिव ने पार्वती को रामायण सुनानी शुरू करी। सुनाने से पहले दोनों ने एक दूसरे के साथ शर्तें रखी। पहली शर्त तो उन्होंने रखी कि आप जो मुझे कहानी सुनाओगे वो छोटी नहीं हो सकती है, वो ऐसा नहीं कि एक घंटे में दो घंटे में ख़त्म हो गई, ठीक है, क्योंकि वो तो चाहती थी मेरे साथ ही रहें थोड़े दिन, है ना, मेरे साथ टाइम स्पेंड करें। तो शिव जी ने बोला ठीक है, मैं तुम्हें एक लंबी कहानी सुनाऊंगा और जो चलती रहेगी कंटिन्यूअस, जितने भी दिन दिन रात चलती रहेगी। तो पार्वती ने बोला ओके। लेकिन फिर शिव जी ने बोला कि फिर तुम बोर नहीं हो सकती, तुम्हें नींद नहीं आनी चाहिए, तुमको भी पूरा ध्यान के साथ और पूरी अटेंटिवनेस के साथ जो कथा मैं तुम्हें अब सुनाने वाला हूँ वो सुननी पड़ेगी। उन्होंने बोला ठीक है, वो तो ही चाहती थी। और फिर उन्होंने रामायण की जो राम कथा है वो सुनानी शुरू करी और वो सुनाते गए, पार्वती सुनती रही, वो सुनाते रहे, पार्वती सुनती रही। पार्वती फिर अपने क्वेश्चंस पूछती थी, फिर शिव उन क्वेश्चंस का आंसर देते थे। तो ऐसे करते करते बहुत दिनों तक राम कथा वो उनको सुनाते रहे, ठीक है। और जब राम कथा खत्म हुई तो राम कथा का मतलब रीजन क्या है ये समझिए, क्योंकि कहानी में एक रस होता है, कहानी में एक भाव होता है, ठीक है। जब हम कहानी सुनते हैं, कोई भी कहानी सुनते हैं, उसका जो कंटेंट होता है उसका असर हमारे दिमाग में होता है, रहता है। तो जब हम राम कथा सुनते हैं तो पहली बात तो राम नाम का वो जाप निरंतर हमारे अंदर चलता रहता है। एक्चुअली शिव जी का रीज़न भी यही था, वो तो यही कर रहे थे कि वो अपना राम नाम का ध्यान जाप कर रहे थे। फिर जब उनकी वाइफ ने उनको रिक्वेस्ट करी तो उनको लगा यार वो भी मेरी बड़ी वेट करती है, है ना, तो मुझे भी ऐसे नहीं करना चाहिए, मुझे भी कहानी सुनानी चाहिए या जो भी उनकी डिमांड है पूरी करनी चाहिए। हस्बैंड वाइफ में एक दोस्ती का रिलेशनशिप होना बहुत ज़रूरी है, जो उनके बीच में था। तो उन्होंने बोला कि ठीक है, इस बार मैं आया हूँ तो मैं थोड़ा टाइम भी स्पेंड करूँगा और साथ में क्यों ना मैं पार्वती को भी ये दे दूँ और मेरी भी प्रैक्टिस हो जाएगी, मतलब साइड बाय साइड मेरा भी वो जो मैं जपता रहता हूँ, मैं भी राम कथा में रहूँगा, लीन रहूँगा रामायण में, तो मेरा भी अपना होता रहेगा प्रैक्टिस जो मैं करता हूँ, मेंटल प्रैक्टिस। और इसी बहाने पार्वती को भी मैं ये सबसे बड़ा ज़िंदगी का एक गिफ्ट दे दूंगा, जिसके बाद पार्वती भी वो चीज़ें एक्सपीरियंस करेंगी जो मैं कर रहा हूँ इस वक्त।
और पार्वती ने क्योंकि बहुत तपस्या की थी शिव को पाने के लिए, बहुत ध्यान किया था, तो पार्वती भी काफ़ी ओपन माइंडेड रहती थी हमेशा कि कोई ऐसी चीज़ मिल जाए, कोई ऐसी बात मैं सीखूं, कोई ऐसी नई ज्ञान की चीज़ सीखूं। दोनों में एज गैप था, पार्वती उनसे छोटी भी थी, तो वो एक रिस्पेक्ट भी थी कि मुझसे बड़े हैं, मुझसे ज़्यादा जानते हैं। और पिछले जन्म की स्मृति भी उनके अंदर थी, क्या क्या भुगता था उन्होंने पिछले जन्म में, कितना कितना दुख उठाया था और कितने दिन बेचारे अकेले रहे थे मेरे बिना, मेरी याद में कैसे तड़पे थे, वो भी उन्हें याद था। तो वो अपने पति की एक एक वर्ड को वैल्यू करती थी। दोनों में बहुत अंडरस्टैंडिंग थी, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं था कि बिल्कुल ही परफेक्ट रिलेशनशिप था। जब कोई रिलेशनशिप इस धरती पे परफेक्ट नहीं है तो कपल्स को, आजकल के कपल्स को और आजकल की यूथ को ये भी जानना ज़रूरी है और मानना ज़रूरी है कि हमारा भी रिश्ता कोई परफेक्ट नहीं होगा, लेकिन हमें उसको एक्सेप्ट करना होगा जैसे भी वो है वैसे। जैसे भी मेरे हस्बैंड है, जैसे भी मेरा बॉयफ्रेंड है, जैसे भी मेरी गर्लफ्रेंड है, जो भी आपके रिलेशनशिप्स हैं, मेरे दोस्त हैं, मेरे मदर फादर हैं, मेरे ब्रदर सिस्टर हैं, या जो भी हैं जिनसे आप क्लोज हैं, ये ऐसे ही हैं, ठीक है। इनसे आप ज़्यादा एक्सपेक्ट मत करो और इनसे ज़्यादा कुछ भी मत वो सोचो कि ये मेरे लिए ऐसा करें वैसा करें। मेरे जो मास्टर हैं, मेरे जो मेन मास्टर हैं, उन्होंने बहुत ही अच्छी बात बोली है अमृतवाणी नाम की किताब में कि मात पिता बांधव सुदारा, धनजन साजन सखा प्यारा, अंत काल दे सके ना सहारा, राम नाम तेरा तारन हारा। फिर आप देखिए गुरु नानक जी ने कितनी अच्छी बात बोली कि नानक दुखिया सब संसार, सो सुखिया जिस नाम आधार। तो ये मास्टर्स हमको क्यों सिखा रहे हैं ये चीज़, क्यों वो हमें बार बार कहते हैं कि आप कर्म योग कीजिए और नाम जपिए? Because it has a great deal of power in it. Alright, so चलिए आगे बढ़ते हैं, क्योंकि मेरी तो फेवरेट है रामायण, मैं तो जितनी मर्जी सुन सकती हूँ और सुना सकती हूँ। और uh, मेरा तो ये एक्चुअली गोल रहता है कि दिन में एक बार एक टाइम ऐसा फिक्स्ड हो जिसमें मैं राम कथा सुनूं या कहूँ, दोनों में ही बहुत आनंद आता है। तो अब हम जो थे पिछले भाग में हम लोगों ने क्या सुना था कि श्री राम ने जो धनुष था पिनाक को तोड़ दिया या टूट गया उनके हाथों से, और यहाँ पे शादी फिक्स हो गई और जनक की खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। और फिर उन्होंने अपनी तरफ से इनविटेशन भेज दिया कि प्लीज़ अयोध्या में भी आप ये इनविटेशन भेज दीजिए। तो अब ये जो हमारा पार्ट है टोटली फोकस्ड है on the marriage of Ram and Sita, ठीक है। तो मैं यहाँ से पढ़ना शुरू करती हूँ जंगल और जनकपुर चैप्टर में वापस। तो महाराज जनक का संदेश मिलते ही अयोध्या में भी खुशी छा गई। आनन फानन में बारात तैयार हुई, हाथी घोड़े रथ सेना। बारात को मिथिला पहुंचने में पांच दिन लग गए।
जनक, क्योंकि ये मत सोचिएगा कि उस ज़माने में ट्रैवल के साधन नहीं थे इसीलिए पाँच दिन लग गए, नहीं, क्योंकि पूरा का पूरा जो अयोध्या था वो बाराती बन गया था। इतने लोग गए थे उस वक्त शादी में कि मतलब आप लगा लो कि एक तरीके का ह्यूज, जैसे आजकल म्यूजिक फेस्टिवल्स होते हैं, कार्निवल्स होते हैं, वो उस तरीके की चीज़ बन गई थी। क्योंकि वैसे ही दशरथ के जो चारों पुत्र थे, राम, लक्ष्मण, भरत, शत्रुघ्न, ये चारों के चारों बहुत पॉपुलर थे क्राउड में। इनको प्रजा बहुत प्यार करती थी और वो भी अपनी प्रजा से बहुत प्यार करते थे, क्योंकि उनका जो पूरा रघुकुल की जो ये कहते हैं ना जो वंश है वो ऐसा ही था, बहुत त्याग करने वाला वंश था। वो कभी भी प्रजा को ऐसे नहीं देखते थे कि ये मेरी देखो क्राउड है, जनता है, नहीं, वो हमेशा खुद को पब्लिक सर्वेंट कहते थे। और इसीलिए राम ने बाद में आगे जाके, काफी आगे जाके उन्होंने अपनी मैरिड लाइफ का भी सैक्रिफाइस कर दिया, क्योंकि उन्होंने बोला कि जब मेरी मैरिड लाइफ से मेरी प्रजा खुश नहीं है, जब उनको लगता है कि राजा ठीक नहीं कर रहा उनके साथ कुछ भी करके, तो मैं अपनी ही इस सुख से वंचित हो जाता हूँ, मैं अपने सुख का ही त्याग कर देता हूँ, मुझे भी ये सुख नहीं चाहिए क्योंकि हूँ तो मैं पब्लिक सर्वेंट। उन्होंने कभी ये नहीं बोला कि मैं राजा हूँ और लोग मेरी बात माने और जिसने मेरी पत्नी के बारे में गलत बोला भाई उसको जेल में डाल दो, उसको सजा दे दो, नहीं, वो चाहता तो ये भी कर सकते थे। इसीलिए जितना आप रामायण को अब सुनेंगे, जैसे जैसे मैं सुनाऊंगी, तो आप रियलाइज करेंगे कि राम का जो कैरेक्टर है इसको क्यों परफेक्ट कहा जाता है, why was ये उत्तम पुरुष, परफेक्ट पुरुष। इसके पीछे एक रीजन है और एक नहीं बहुत से रीजंस हैं जो अब एक एक करके आप जानते जाएंगे। तो जनकपुरी जगमगा रही थी, हर मार्ग पर तोरण द्वार था, हर जगह फूलों की चादर थी, एक एक कोना सुवासित था, हर घर के प्रवेश द्वार पर वंदनवार था, एक एक घर से मंगल गीत सुनाई दे रहे थे और मुख्य मार्ग पर दशरथ की अपार भीड़ थी। खिड़कियां और छज्जों से झांकती महिलाएं एक नजर सिर्फ राम को देख ले, राम सीता की जोड़ी दिख जाए बस। विवाह के ठीक पहले विदेह राज ने महाराज दशरथ से कहा, राजन, राम ने मेरी प्रतिज्ञा पूरी कर बड़ी बेटी सीता को अपना लिया है। मेरी इच्छा है कि छोटी पुत्री उर्मिला का विवाह लक्ष्मण से हो जाए। मेरे छोटे भाई कुशध्वज की भी दो पुत्रियां हैं, मांडवी और श्रुतकीर्ति। कृपया उन्हें भरत और शत्रुघ्न के लिए स्वीकार करें। राजा दशरथ ने ये प्रस्ताव तत्काल मान लिया। विवाह के बाद बारात कुछ दिनों तक जनकपुर में रुकी। बाराती बहुओं को लेकर अयोध्या लौटे तो रानियों ने पुत्र वधुओं की आरती उतारी, स्त्रियों के पे फूल बरसाए और शंख ध्वनि से गलियां गूंज उठी। ये आनंदोत्सव लगातार कई दिनों तक चलता रहा।
क्योंकि यहाँ पे थोड़ा डिटेलिंग कम है तो मैं आपको बताती हूँ कि श्री राम जब वाल्मीकि जी के साथ गए थे, महर्षि वाल्मीकि के साथ, नॉट वाल्मीकि, विश्वामित्र के साथ, वाल्मीकि तो जिन्होंने रामायण लिखी है, तो उस वक्त वो 16 वर्ष के थे। अगर आपको याद हो, हमने पिछले भाग में ये डिस्कस किया था कि राम 16 वर्ष के थे और दशरथ उस वक्त बहुत दुखी हो गए थे कि मेरा राम तो अभी बहुत छोटा है, बच्चा है, इसको मत ले जाओ एंड दिस एंड that. लेकिन उन्होंने नहीं मानी, उन्होंने बोला कि भाई मेरा उसको ले जाना ज़रूरी है। उसके बाद ये कहा जाता है कि राम वहाँ पे काफ़ी दिनों तक रहे और जब वो 24 वर्ष के हो गए, 24 वर्ष की आयु में जाके ताड़का का वध होता है, यज्ञ होते हैं, फिर राम की शिक्षा दीक्षा चलती है विश्वामित्र के सिद्ध आश्रम में। उसके बाद ये सब होने के बाद जब वो 24 इयर्स के हो जाते हैं, फिर वो इस में पार्ट लेते हैं, ठीक है, ये जो आपका स्वयंवर था। और उस वक्त सीता जी की उम्र 18 साल थी। और शादी के बाद राम और सीता एक साथ 12 साल तक अयोध्या में भी रहते हैं, ठीक है। तो जब माँ सीता वहाँ से जाती हैं वनवास के लिए तो उनकी एज अराउंड 30 इयर्स हो गई थी। और फिर 14 साल वो श्री राम के साथ रहती हैं जंगल में। 13वें साल में उनका हरण होता है और 14वें साल में वापस वो अयोध्या आते हैं और इस वक्त उनकी एज जो है 43 इयर्स तक हो जाती है। दोस्तों, ये सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको इसलिए दे रही हूँ ताकि कई लोगों का वो जो एक कन्फ्यूजन है कि बाल विवाह होते थे पहले इंडिया में या बच्चे पैदा करने से रिलेटेड क्या एज ग्रुप होती है, क्योंकि ये काफ़ी सुनने को मिलता है। मैंने तो काफ़ी लोगों से सुना है कि इतनी उम्र हो जाएगी फिर बच्चा कैसे पैदा करोगे, इसीलिए शादी इस एज में होनी चाहिए, फलाना ढिमकाना। तो सीता माता और श्री राम, पहली बात तो उनका रिलेशनशिप काफ़ी प्योर था। और आप देखिए जितने दिन वो 12 साल अयोध्या में थे वो तब भी बच्चे पैदा कर सकते थे, उन्होंने नहीं किया। फिर उसके बाद वो वनवास में इतने दिन रहे, उन्होंने तब भी नहीं किया। जब श्री राम ने, क्योंकि इससे पहले तक श्री राम राजा नहीं बने थे, उससे पहले भी वो क्राउन प्रिंस थे, राइट। और कैकेयी ने अपना षड्यंत्र रच के, जो मंथरा ने उसे पट्टी बढ़ाई थी, उसके बाद जो नेगेटिव एनर्जी कैकेयी में थी, उस एनर्जी के चलते उसने ही, कैकेयी ने श्री राम जी को वनवास की मांग की थी उनसे उस वक्त। तो आप ये देखिए, जब तक श्री राम राजा नहीं बने तब तक, जब तक कि उनसे ये एक्सपेक्टेशन नहीं की गई, क्योंकि एक बार जब आप राजा बन जाते हो तो ही आपको एक संतान या एक आने वाला भावी राजा देना होता है जो बाद में श्री राम की जगह गद्दी पे बैठता।
तब जाके इतना टाइम स्पेंड किया दोनों पति पत्नी ने इतने वर्षों तक, लेकिन जब तक राजा नहीं बने तब तक उन्होंने रिप्रोडक्शन के बारे में सोचा तक नहीं होगा। जितना मैं रामायण पढ़ती हूँ, जिस तरह से श्री राम का कैरेक्टर है और सीता जी का कैरेक्टर है, उनका जो प्यार था एक दूसरे के प्रति बहुत ही, उसमें बहुत ज़्यादा दोस्ती, बहुत ज़्यादा फ्रेंडशिप थी, बहुत ज़्यादा सपोर्ट था, अंडरस्टैंडिंग थी। और जब फाइनली सीता प्रेग्नेंट हुई तो उसी के बाद ही उन्होंने उनका त्याग किया था। तो 44 की एज में सीता प्रेग्नेंट हुई थी और ये उन सब लोगों को एक जवाब दिया जाता है जो कहते थे कि बाल विवाह होते थे पहले, या इतनी उम्र में ही औरत का बच्चा हो सकता है। काफ़ी सारी कुरीतियाँ भारतीयों में आ गई थी एक समय पे, जब आप ये देखिए छुआछूत की हरकतें होती थी और लड़की को अगर उनके उसका मासिक धर्म जो होता है हर महीने होता है उसमें बहुत ही इम्प्योर है, मंदिर नहीं जा सकती है, किचन में नहीं जा सकती है, अचार में हाथ नहीं डाल सकती लड़की, ये सारी बातें। और जो सती प्रथा इतनी सबसे बकवास, सबसे गंदी प्रथा जो थी ये सती प्रथा की थी कि पति मर रहा है तो उसके साथ आग में जला देते पत्नी को। एक ऐसा टाइम भी आ गया था जब फोर्सफुली भी करते थे, जब औरत कहती थी नहीं मुझे नहीं जल के मरना, मेरा पति मर गया तो इसमें मेरी क्या गलती है, अगर मैं विधवा हो गई वो ऑलरेडी मेरे लिए एक दुख की बात है, उस दुख से मुझे अभी निकलना है और तुम मुझे जलाने के लिए वो कर रहे हो, रेडी कर रहे हो। तब भी धक्के मार मार के भी कई दफ़े औरतों को डाला जाता था आग में। और सबसे एक और बकवास की प्रथा जो ये दहेज की प्रथा है, जिसमें कि बेकार का मतलब ये कॉन्सेप्ट है जिसमें कोई सर पैर नहीं है। और दहेज के चक्कर में भी एक ऐसा समय आया था जिसमें औरतों को, लड़कियों को जला दिया जाता था जिंदा, क्योंकि वो दहेज तो लाई नहीं है, ठीक है, मान लो वो कम लाई, उनकी उम्मीद से कम लाई या बिल्कुल नहीं लाई या कुछ भी ऐसा हो जाता है, तो वो जो लालची उसके पति के तरफ के लोग होते हैं, उसकी सास, उसके ससुर, पति इंक्लूडेड समटाइम्स, ननद और ये सब, ये सोचते हैं जब ये पैसे लाई नहीं तो हम इसे रखे क्यों, इसकी क्या वैल्यू है, तो बेटर है इसे जला के मार दो। तो ऐसी ऐसी इतनी घिनौनी कुरीतियाँ, इतनी घिनौनी प्रथाएं आ गई थी कि ये रामायण पढ़ के, महाभारत पढ़ के हमको काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है कि वुमेन से रिलेटेड, लड़कियों से रिलेटेड कितनी ऐसी चीज़ें थी जो उस टाइम पे एटलीस्ट आप राम के तरफ से तो कह ही सकते हो। लेकिन हाँ, कुछ लोगों को इस बात से बहुत शिकायत हुई है कि क्यों श्री राम ने सीता का त्याग कर दिया, वो भी तब जब वो प्रेग्नेंट थी, जब उनका बच्चा होने वाला था, ये कैसा उत्तम पुरुष हैं, ये क्या कैरेक्टर इनका, ऐसे तो नहीं हो सकता, ब्ला ब्ला ब्ला। तो आपको ये समझना होगा, जैसे मैंने थोड़ी देर पहले भी कहा कि राम अपने आप को एक पब्लिक सर्वेंट समझते थे।
वो अपने आप को ऐसे नहीं देखते थे कि मैं राजा हूँ तो मैं जो मर्जी कर सकता हूँ। जब उनको ये चीज़ पता चली, कितने ऐसे राजा और मंत्री हैं आज की दुनिया में भी जो वेश बदल बदल के रातों को नगरों में घूमते हैं या जहाँ पे उत्सव हो रहे थे वहाँ जाते हैं और पब्लिक क्या कहती है सुनते हैं। कितने ऐसे हैं। ऐसा सिर्फ मतलब कहानी ये रामायण में ही हमने सुना है और कहीं तो हमने किसी कहानी में ऐसा सुना नहीं। राजा हरिश्चंद्र के लिए भी काफ़ी कुछ बोला जाता है और विक्रम बेताल की जो कहानी में राजा विक्रम थे उनके लिए भी ऐसी बात है कि हाँ वो अपनी प्रजा के साथ काफ़ी टच में रहते थे, लेकिन राम जैसा राजा तो कोई हुआ ही नहीं कभी, ठीक है। इसीलिए उनसे किसी का कंपैरिजन भी नहीं करना चाहिए। और साथ में कभी भी उन्होंने वैसी कोई हरकत नहीं करी। मतलब एक ये जो सीता का त्याग करना ये नहीं दर्शाता कि वो एक आ, कैसे इंसान थे, कैसे वो थे, ये दर्शाता है कि उन्होंने अपने काम को, अपनी ड्यूटी को बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी। और वो ये भी जानते थे कि सीता एक डिवाइन लेडी है, क्योंकि सीता की पावर्स वो जानते थे। उनको ये पता था कि सीता के लिए ये थोड़े ना कि वो जंगल में चली जाएगी तो उसके साथ कुछ बुरा हो जाएगा। ही न्यू वेरी वेल कि सीता इतनी पावरफुल मास्टर हैं, उनको कुछ भी नहीं होगा। और दुख तो राम को इस बात का था कि उनको सीता का त्याग करना पड़ रहा है बिकॉज ऑफ अदर पीपल. दूसरे लोगों की जो नेगेटिव एनर्जी थी उस टाइम पे, या उनको लैक ऑफ एक्सेप्टेंस थी, रिस्पेक्ट थी। कितने दिन रही थी सीता जी वहाँ पे अयोध्या में, सॉरी रावण के यहाँ पे, तो सिर्फ दस महीने वहाँ पे रुकी थी अशोक वाटिका में, श्रीलंका में, ठीक है। और अश्विन शुक्ल दशमी को श्री राम ने रावण को मारा था तेरह दिन के भयंकर युद्ध के बाद, जिसे हम विजयदशमी कहते हैं, ठीक है। फिर वहां से माता सीता को रिलीज किया गया था। तो ऐसे खतरनाक राक्षस रावण की अशोक वाटिका में वो रही, इतने दिन उन्होंने दुख भोगा। वो पब्लिक कैसी थी, वो क्राउड कैसा था, जो इतना सब कुछ सुनने के बाद, जानने के बाद भी जिसने सीता के ऊपर उंगली उठाई। सारी गलती तो उस क्राउड की है जिनके अंदर कोई एम्पथी नहीं थी, जो कि आजकल की दुनिया में देखा भी जाता है। आजकल भी ऐसे बहुत से लोग हैं जिसको कोई आ, किसी के प्रति कोई किसी के साथ बुरा होता है तो उनको कोई एम्पथी नहीं होती है, ठीक है। जैसे अभी मैं डाइवर्ट नहीं करना चाहती बिल्कुल भी, लेकिन औरतों से रिलेटेड जितने भी क्राइम्स होते हैं या औरतों की जहाँ पे अवहेलना की जाती है, कोई लड़ाई झगड़ा भी होता है तो कहते हैं औरत की वजह से लड़ाई झगड़ा हो रहा है। तो आप देखिए द्रौपदी में द्रौपदी में भी को भी ये लांछन लगाया गया था कि महाभारत करवाने वाली द्रौपदी है। ये यहाँ पे मैं ज़रूर बोलना चाहूँगी कि महाभारत द्रौपदी ने नहीं कराई थी। द्रौपदी तो बल्कि वो कारण थी जिसके वजह से पांडवों की आंखें खुल गई थी और उनकी अवेकनिंग प्रोसेस हो गई थी स्टार्ट।
क्योंकि कौरव तो पांडव के दुश्मन बचपन से ही थे। छोटी सी उम्र में ही भीम को दुर्योधन ने पानी में बेहोश करके जहर खिला के घेर दिया था, डुबो दिया था। अगर भीम नागलोक नहीं पहुंचते और नागलोक के नागों ने जब उन्हें डसा तो जहर का, जहर को कई बार जहर से भी काटा जाता है, तो वो उस वजह से होश में आ गए। और फिर उसकी भी एक अपनी स्टोरी है कि कैसे वो वापस आते हैं। तो जो इतने छोटे बच्चे होते हुए भी मर्डरस मर्डरस क्राइम कर सकते हैं, इतना बड़ा मतलब गेम प्लान कर सकता था दुर्योधन और दुशासन, तो वो तो बचपन से ही उनके अगेंस्ट थे। फिर लाक्षागृह उन्होंने किया, तो वो तो कभी भी नहीं चाहते थे कि पांडव सुखी रहें, वो पांडवों से जलते थे। और वो इस बात से भी जलते थे कि पांचों पांडव की एक इतनी डिवाइन जो है, द्रौपदी भी तो डिवाइन लेडी थी, उसके पास भी तो बहुत सारी पावर्स थी और शक्तियां थी, और द्रौपदी को भी स्वयंवर में ही अर्जुन ने जीता था। बहुत ही आ, उसकी भी कहानी बहुत इंटरेस्टिंग है, ठीक है। तो औरत की वजह से कोई लड़ाई नहीं हुई, क्योंकि ये भी कहा जाता है कि ये राम रावण का युद्ध भी because of Sita हुआ था। तो ये सारी वो बातें लोग जो करते हैं वो बहुत ही ज़्यादा वुंडेड पेट्रियार्की से गुजर रहे होते हैं, या मेल शॉविनिज्म उनमें कुछ ज़्यादा ही होता है, या उनकी बुद्धि जो होती है वो कैसे देखती है कि एक औरत जो है वो तो भाई कलेश कराती है, औरत जो है वो तो ऐसा कराती वैसा कराती, औरत को वो नीचे समझते हैं पुरुष के सामने। तो ये बहुत ही गलत तरीके की मेंटालिटी है। और फिर वैसे ही कई लोग कहते हैं कि राम ऐसे पति थे, अच्छे पति नहीं थे, ये थे वो थे। वो ये नहीं अंडरस्टैंड करते कि वो राम का सबसे बड़ा सैक्रिफाइस था, क्योंकि राम सीता से इतना प्यार करते थे कि पैदल चल के उन्होंने बंदरों की सेना बना के, जानवरों की सेना बना के, सोने की लंका में रहने वाले रावण, जो कि इतना राक्षस राज रावण इतना पावरफुल था, उसको और उसकी पूरी ऐसी राक्षसी, उसके भाई बेटे सबकी उन्होंने दी एंड कर दी थी उस टाइम पे, ओनली because क्योंकि वो इतना प्यार करते थे सीता से। लेकिन क्या रावण सही कर रहा था? रावण का जो पूरा, आप उसकी जब रामायण भी अभी हम पढ़ रहे हैं तो देखिए कैसे ताड़का का वध होता है, सुबाहु और मारीच, सुबाहु तो मर जाता है, मारीच को फिर तीर लगता है। और अगर आप ध्यान से कभी इन डॉक्यूमेंट्स को पढ़ते हैं तो आपको पता चलेगा कि इतना उपद्रव मचा रखा था रावण ने और उसकी सेना ने। आज जिसको हम इल्यूमिनाती कहते हैं उसकी भी क्रिएटर्स रावण और मारीच ही हैं। इल्यूमिनाती के अंडर आता है माया नगरी, जिसको हम बॉलीवुड हॉलीवुड कहते हैं। जितने भी ऐसी एजेंसीज होती हैं, न्यूज़ चैनल्स होते हैं, टेलीविजन शोज होते हैं, जिसमें कोई सर पैर की बात नहीं होती है, जिसमें सिर्फ ईगो मसाज किया जाता है, ईगो बेस्ड कैरेक्टर्स बनाए जाते हैं। तो ये सब ये सब रावण की माया की वजह से बना था, जो अभी भी एक्टिव है। और वो ये कहता था कि मेरे होने ना होने से कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए, राक्षस राज तो चलता ही रहेगा। तो ऐसे भयंकर रावण को मारने के लिए मतलब बहुत बड़ी पावर चाहिए। और रावण सच्चे प्यार के भी अगेंस्ट था, उसको चिढ़ थी सच्चे प्यार से। वो कभी नहीं चाहता था कि दो सच्चे प्रेमी, क्योंकि राम और सीता ट्विन फ्लेम गुरुज हैं, जैसे मैंने कहा, वो बहुत ही असेंडेड मास्टर्स हैं, उनका जो प्यार था एक दूसरे के प्रति बहुत प्योर था।
बहुत प्योर था। उनके प्यार में ऐसी कोई चीज़, कोई डाउट ही नहीं था। और सीता भी कभी राम से नाराज़ नहीं हुई। कई लोगों को लगता है सीता बहुत अबला नारी थी, उन्होंने बड़े दुख भोगे। दुख तो इस बात का था कि हाँ वो सेपरेट हो गए, उस बात का उन्हें दुख था, लेकिन कभी भी उन्होंने श्री राम के अगेंस्ट एक वर्ड नहीं बोला। क्यों? क्योंकि वो श्री राम की बहुत रिस्पेक्ट करती थी। वो जानती थी कि ऐसा पति मिलना बहुत मुश्किल है, ऐसा पति तो न जाने कितने जन्मों में मिलता है। और जब वो वापस अपनी धरती माँ के पास जा रही थी तब भी उन्होंने यही कहा था कि मुझे हर जन्म में राम ही मेरे पति बने। जितनी बार मैं सीता बन के पैदा हूँ, जितने भी युगों में मैं आऊँ तो मेरे राम ही पति हुए। और वो राम से रिक्वेस्ट करती है कि फिर दोबारा ऐसी सिचुएशन मत आने देना जहाँ पे मेरे साथ इतना कुछ होए या मुझे। लेकिन वो ये नहीं कहती कि राम बुरे व्यक्ति थे, वो तो बल्कि प्राउड फील करती थी बहुत ज़्यादा। वो तो खुश थी क्योंकि वो खुद एक मिशन ओरिएंटेड लेडी थी। अगर मिशन ओरिएंटेड लेडी नहीं होती तो पति के त्याग करने के बाद सीधा पिता के घर जाती, लेकिन वो पिता के पास नहीं गई। लक्ष्मण को जब लक्ष्मण ने बताया कि राम ने आपका त्याग कर दिया, श्री राम ने, भैया ने आपका त्याग कर दिया, तो वो कह सकती थी तो लक्ष्मण तुम मुझे क्यों इस जंगल में लेकर आए, चलो मुझे मेरे पिता के घर छोड़ दो। ऐसा उन्होंने नहीं किया, ठीक है। तो वो बहुत ही डिवाइन और पावरफुल लेडी थी, बहुत मतलब एक लेवल की जैसे गॉडेस एनर्जी थी उनके अंदर। तो श्री राम जी को उनकी वैसे चिंता नहीं थी। श्री राम का दुख तो अलग ही था कि मैं कैसे रहूंगा सीता के बिना, मैं कैसे रहूंगा सीता के बिना, और उनके लिए सीता के बिना रहना बड़ा मुश्किल भी था। तो शादी की बात तो चल रही है, लेकिन ये वाली बातें बीच बीच में आपको इसलिए बताती हूँ ताकि आप को रिलेट कर सको। रिलेशनशिप्स की जो आप गहराइयों में आप जाना चाह रहे हो, कोई भी रिलेशनशिप हो, रामायण हर एक रिलेशनशिप के एंगल में घुसा है, चाहे वो भाई बहन का कैरेक्टर हो, चाहे वो भाइयों के बीच का प्यार हो, चाहे वो एक राजा और प्रजा के बीच का अंडरस्टैंडिंग हो, चाहे वो पति पत्नी की अंडरस्टैंडिंग हो, चाहे वो माता और संतान के बीच की अंडरस्टैंडिंग हो, चाहे वो गुरु शिष्य के बीच की अंडरस्टैंडिंग हो, चाहे वो राक्षस राक्षस मानव और देवताओं में क्या डिफरेंस है और क्या कनेक्शन है उसके ऊपर हो, भक्ति के ऊपर हो, ड्यूटी बाउंडनेस के ऊपर हो, कार्मिक रिलेशनशिप्स के ऊपर हो, कर्मा बैलेंस के ऊपर हो, मतलब ऐसी कौन सी चीज़ नहीं, साइंटिफिक टेक्नोलॉजी से लेकर ऐसी कौन सी चीज़ नहीं है जो रामायण में कवर नहीं की गई। इसीलिए रामायण जैसा डॉक्यूमेंट कभी बन ही नहीं सकता, ठीक है। तो अब विवाह से ठीक पहले विदेह राज ने महाराज दशरथ से कहा, राजन राम ने मेरी प्रतिज्ञा पूरी कर ली है और बेटी सीता को अपना लिया। तो अब यहाँ पे बाकी बहनों की भी शादी बाकी भाइयों से हो जाती है फिक्स, ठीक है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं अपनी कहानी में। यहाँ पे हम अपना नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करते हैं जिसका टाइटल है दो वरदान। तो राजा दशरथ के मन में अब एक इच्छा बची थी, वो था राम का राज्याभिषेक। उन्होंने युवराज का पद तो उनको देना ही था और अयोध्या लौटने के बाद से ही उन्होंने राम को राजकाज में शामिल करना शुरू कर दिया था।
राम ये जिम्मेदारी अच्छी तरह से निभा रहे थे। उनकी विनम्रता, विद्वता और पराक्रम का लोहा सभी मानते थे। प्रजा उनको चाहती थी। दशरथ के लिए तो वह प्राणों से प्यारे थे। दरबार में राम का सम्मान निरंतर बढ़ रहा था और राजा दशरथ भी अब वृद्ध हो चले थे। मुनि वशिष्ठ से विचार विमर्श के बाद एक दिन उन्होंने दरबार में कहा, मैंने लंबे समय तक राजकाज चलाया, जैसा बन पड़ा, लेकिन अब मेरे अंग शिथिल हो गए हैं, मैं वृद्ध हो चला हूँ। मैं चाहता हूँ कि ये कार्यभार राम को सौंप दूँ। अगर आप सब सहमत हों तो राम को युवराज का पद दे दिया जाए। अगर आपकी राय इससे भिन्न है तो मैं उस पर भी विचार करने को तैयार हूँ। सभा ने तुमुल ध्वनि से राजा दशरथ के प्रस्ताव का स्वागत किया। राम की जय जयकार होने लगी। दशरथ थोड़ी देर तक सुनते रहे संतोष के साथ। उन्होंने कहा, शुभ काम में देरी नहीं होनी चाहिए। मेरी इच्छा है कि राम का राज्याभिषेक कल सुबह ही कर दिया जाए। ये समाचार पलक झपकते पूरे नगर में फैल गया। हर जगह बस यही चर्चा थी कि राज्याभिषेक की तैयारियां शुरू हो गई हैं। भरत और शत्रुघ्न उस समय अयोध्या में नहीं थे। वे अपने नाना केकई राज के यहाँ गए हुए थे। जो केकई की जो माँ थी उसका नाम था ककाया, और ककाया के अंदर भी यही गुण था, या प्रॉब्लम कहो आप इसे। एक बार वो भी अपने पति की पूरी जान के पीछे पड़ गई थी इसी तरीके से। लेकिन दशरथ की तरह जो ककाया के पति थे, ककाया के केकई राज जो थे, वो दशरथ की तरह नहीं हारे उन्होंने, बल्कि ककाया को बिल्कुल ठीक कर दिया था उस वक्त। लेकिन ये बुरी हैबिट जो थी ये केकई में भी आ गई। एनीवे, उस पर फिर कभी बात करेंगे उस कहानी पे। अगर आपको ये कहानी सुननी है क्या किया था केकई की माता ने, तो आप कमेंट में टाइप कीजिए, मैं श्योरली इसे कंप्लीट करने की कोशिश करूँगी इस पार्ट को अलग से, अलग वीडियो में। तो जब भरत अयोध्या लौटने की बात करते तो उनके नाना उनको रोक देते थे। भरत को अयोध्या की घटनाओं की सूचना नहीं थी। उन्होंने अपने पिता के निर्णय के संबंध में कोई ऐसा डिस्कशन नहीं किया था वहाँ पे। ये जानकारी भी नहीं थी कि अगले दिन ही राम का राज्याभिषेक होने वाला है। कैकेयी से एक दिन में भरत और शत्रुघ्न, केकई राज जो था वहाँ से एक दिन में भरत शत्रुघ्न का आना पॉसिबल भी नहीं था because of distance. राजा दशरथ ने इस संबंध में राम से चर्चा की, कहा कि भरत यहाँ नहीं है, पर मैं चाहता हूँ कि राज्याभिषेक का कार्यक्रम ना रोका जाए। देखिए, ये कहते हैं जब किस्मत में कुछ लिखा होता है ना, ऐसे कुछ होना, तो इसी तरह के कई बार हेस्टी डिसीजंस भी लिए जाते हैं। क्योंकि आप देखा जाए तो दशरथ ये चीज़ बहुत आराम से भी कर सकते थे, सबको बुला के भी कर सकते थे, लेकिन उनके मन में एक फीलिंग आ गई कि नहीं मुझे तो करना है तो अभी ही करना है, कोई होए ना होए कोई बात नहीं, ठीक है।
तो वो बस चाहते थे कि कल ही हो जाए, कैसे भी हो जाए कल ही हो जाए। तो उन्होंने राम से कहा कि जनता ने तुम्हें अपना राजा चुना है, तुम राजधर्म का पालन करना पुत्र, कुल की मर्यादा की रक्षा भी अब तुम्हारे हाथ में ही है। ये सब उन्होंने राम को ऑलरेडी समझा दिया था और ऑलरेडी राम श्री राम जानते थे कि रघुकुल की क्या रीति है। तो राज्याभिषेक की तैयारी रानी कैकेयी की दासी ने भी देखी, जो थी मंथरा। शुरू में उसे इस चहल पहल का कारण समझ में नहीं आया। उसने इसे कई कोई अन्य अनुष्ठान समझा कि इतनी रौनक, ऐसी सजावट, ऐसा कुछ उसने अन्य अनुष्ठानों में नहीं देखा था। उसे अचंभा हुआ। फिर उसने रानी कौशल्या की दासी से पूछा। उसे तब पता चला कि कल राम का राज्याभिषेक होने वाला है और ये उत्सव उसी के लिए है। मंथरा पूरी तरह से जल भुन गई। राम का राज्याभिषेक उसे एक षड्यंत्र लगा कैकेयी के विरुद्ध। वे कैकेयी की दासी थी। बचपन से कैकेयी का हित उसके लिए सर्वोपरि था। मंथरा उसे अपना हित मानती थी। वह कैकेयी की मुंह लगी भी थी। रानी कैकेयी भी उसको बहुत मानती थी। तो ये जो मंथरा का कैरेक्टर है ये मुझे बहुत ज़्यादा शकुनी के कैरेक्टर जैसा भी लगता है, क्योंकि शकुनी जो था वो अपने जो ये कौरव कौरव के पुत्र थे, कौरवों से उसे बड़ा अटैचमेंट था। वो ये चाहता था कि इनके साथ हमेशा कुछ अच्छा हो। मतलब वो ऐसे सबसे ज़्यादा ब्रेन वॉश अगर किसी ने दुर्योधन को किया था, दुर्योधन और दुशासन को, सारे भाइयों को, तो वो शकुनी था। अपना तो उसके पास राज था, वो कंधार नरेश था, जो कि आज की डेट में I think Afghanistan है, काबुल नहीं अफगानिस्तान, राइट। तो वहाँ का राजा था, तो उसको क्या ज़रूरत पड़ी थी वहाँ से सब कुछ छोड़ के आने की, क्योंकि उसको अपनी बहन से बहुत अटैचमेंट था। दूसरा उसको था कि यार मेरी बहन की शादी एक अंधे राजा से हुई है, तो कहीं मेरी बहन के साथ अन्याय ना हो जाए। देखिए वो सब कुछ छोड़ के वहाँ पे बैठा रहा, फिर भी किसी ने उसको एक दफ़े नहीं बोला कि तू भी अपनी कंट्री वापस चला जा, तेरी बहन की शादी हो गई है, अब यहाँ रह के क्या करेगा। लेकिन वो गया ही नहीं, उसने अपनी सारी ज़िंदगी वहीं पे ही बिता दी हस्तिनापुर में। ऐसी मंथरा भी थी। मंथरा को था कि भाई मैं तो सिर्फ कैकेयी का फ़ायदा फ़ायदा करूँ, इधर उधर की उसने सोची ही नहीं। तो क्रोध से आग बबूला मंथरा रानीवास की ओर भागी, सीधे कैकेयी के कक्ष में गई और वहां जाके हाँफने लगी। क्रोध से उसका चेहरा लाल था और भागने के कारण सांस उखड़ रही थी। उसने रानी कैकेयी को सोते हुए देखा, रेस्ट करते हुए। किसी तरह स्वयं को संभालते हुए मंथरा ने कहा, अरे मेरी मूर्ख रानी, उठ, तेरे ऊपर भयानक विपदा आने वाली है। ये समय सोने का नहीं है, होश में आओ, विपत्ति का पहाड़ टूटे इससे पहले जाग जाओ। रानी कैकेयी नींद से चौंक कर उठी। उन्होंने मंथरा की बात को समझा ही नहीं, समझ नहीं पाई, तो बोला, बात क्या है, तुम इतना घबराई क्यों हो, सब कुशल तो है?
कैसा कुशल, कैसा मंगल, सब अमंगल होने वाला है। तुम्हारे सुखों का अंत होने वाला है। महाराज दशरथ ने कल राम का राज्याभिषेक करने का निर्णय लिया है। अब राम युवराज होंगे। ये तो बहुत शुभ समाचार है। कैकेयी ने हंसते हुए प्रसन्नता से अपने गले का हार उतार के मंथरा को देते हुए कहा, अरे वाह, मैं तो बहुत प्रसन्न हूँ। राम युवराज पद के लिए हर तरह से योग्य हैं। मंथरा बोली, रानी, तुम्हारी बुद्धि फिर गई है, मति मारी गई है। सवाल राम की योग्यता का नहीं है। राजा दशरथ का ये षड्यंत्र है तुम्हारे अधिकार छीनने का। मंथरा ने हार दूर फेंकते हुए कहा, ये षड्यंत्र नहीं तो और क्या है? कल सुबह राज्याभिषेक है। भरत को जानबूझकर ननिहाल भेज दिया, समारोह के लिए बुलाया तक नहीं। कैकेयी का स्वर उग्र हो गया। उन्होंने मंथरा को डांटते हुए कहा, राम के प्रति मेरा अगाध स्नेह है, वो मुझे माँ समान मानते हैं। तुझे इसमें षड्यंत्र दिखाई देता है? इसमें षड्यंत्र नहीं है। राम के बाद भरत ही राजा बनेंगे। राज सर्वदा ज्येष्ठ पुत्र को ही मिलता है। मंथरा पर इस फटकार का कोई प्रभाव नहीं हुआ। उसके लिए दशरथ का षड्यंत्र था। वह रानी कैकेयी के पलंग पर बैठ गई, उनके बहुत निकट। कैकेयी के चेहरे की ओर देखते हुए उसने कहा, तुम बहुत भोली हो, नादान हो, तुम्हें आसन्न संकट नहीं दिखता। दुख की जगह प्रसन्नता होती है। इस बुद्धि पर किसी को भी तरस आएगा। समझो रानी, राम राजा बने तो तुम कौशल्या की दासी बन जाओगी। भरत राम के दास हो जाएंगे, वे राजा नहीं बनेंगे। राम के बाद अगला राजा राम का पुत्र होगा। अनर्थ को अर्थ समझने की मूर्खता मत करो रानी। राम को राज मिला तो वे भरत को देश निकाला दे देंगे, वे भरत को दंड देंगे। इस तिरस्कार से भरत की रक्षा करो रानी। ऐसा कोई उपाय करो कि राजगद्दी भरत को मिले और राम को जंगल भेज दिया जाए। अब ये होता है हिप्नोटाइज करना, किसी को ब्रेन वॉश करना। तो कैकेयी पर मंथरा की बातों का असर होने लगा। उसका सर चकरा गया। वे पलंग से उठी तो पांव सीधे नहीं पड़े, आंखों में आंसू थे, मन भारी हो चला था। प्रसन्नता की जगह अव्यक्त क्रोध ने ले ली। मंथरा के तर्कों में उन्हें सच्चाई दिखाई देने लगी। फिर बोली, तुम ही बताओ मैं क्या करूं? कैकेयी ने आंसू पोंछते हुए मंथरा से कहा। मंथरा पलंग से उठी, कैकेयी के पास जाकर खड़ी हो गई। उसने कहा, याद करो रानी, महाराज दशरथ ने तुम्हें दो वरदान दिए थे। दशरथ से अपना वचन पूरा करने को कहो। एक से भरत के लिए राजगद्दी मांग लो और दूसरे से राम को चौदह वर्ष का वनवास। कैकेयी का चेहरा तमतमाया हुआ था। उन्हें मंत्रा की बात ठीक लगी। उनके मन में एक प्रश्न अब भी था, ये बात दशरथ से कैसे कहें? उन्हें रानीवास बुलवाएं या प्रतीक्षा करें? मंथरा ने कैकेयी के मन की बात को भांप ली। उसने कहा, तुम मैले कपड़े पहनकर कोप भवन चली जाओ। महाराज दशरथ आए तो उनकी ओर मत देखो, बात मत करो। तुम उनकी प्रिय रानी हो, तुम्हारा दुख वो देख नहीं पाएंगे। बस उसी समय तुम उन्हें पिछली बात याद दिलाना, दोनों वचन मांग लेना। अब रिप्लाई किया कैकेयी ने, मैं ऐसा ही करूंगी, महाराज का षड्यंत्र सफल नहीं होने दूंगी। सो मंथरा का लक्ष्य पूरा हो गया था। चलते चलते उसने रानी कैकेयी से कहा, राम के लिए चौदह वर्ष का कम वनवास, चौदह वर्ष से कम वनवास मत मांगना। भरत इतने समय में राजकाज संभाल लेंगे, जब तक राम लौटेंगे लोग उन्हें भूल चुके होंगे। सो अब जल्दी करो रानी, समय बहुत कम है। रानी कैकेयी कोप भवन चली गई। मंथरा रानीवास से निकल गई। दिन भर की गहमा गहमी के बाद महाराज दशरथ को रानियों की याद आई। तुरंत रानीवास की ओर चल पड़े, उन्हें शुभ समाचार देने। सबसे पहले वे कैकेयी के कक्ष की ओर मुड़े। कैकेयी वहां नहीं थी। प्रतिहारी से पूछा तो पता चला कि वे कोप भवन में हैं। दशरथ को चिंता हुई, कैकेयी कोप भवन में, परंतु क्यों? क्या इसलिए कि अब तक मैंने उसे सूचना नहीं दी? मैं उसे अवश्य मना लूंगा, दशरथ ने सोचा। अब दशरथ कितने इनोसेंट हैं देखो, उनको तो ये लग रहा है कि कैकेयी इसलिए नाराज होगी कि मैंने बताया नहीं अभी तक, first person to be you know discussed with जैसे बोलते हैं ना। तो जैसे ही वो कोप भवन गए तो वहाँ का दृश्य देख के हैरान हो गए। उन्हें कुछ समझ नहीं आया। कैकेयी ज़मीन पे लेटी हुई थी, बाल बिखरे हुए थे, गहने कक्ष में बिखरे पड़े थे, कपड़े मैले। तुम्हें क्या दुख है, क्या हुआ है तुम्हें, मुझे बताओ, अस्वस्थ हो? राजवैद्य को बुलाऊं? दशरथ ने कई सवाल पूछे तो कोई उत्तर नहीं मिला और कैकेयी रोती रही। तुम मेरी सबसे प्रिय रानी हो, मैं तुम्हें प्रसन्न देखना चाहता हूँ। तुम्हारी खुशी के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ, कुछ भी, धरती आसमान तक एक कर सकता हूँ। दोस्तों, दशरथ ने कैकेयी को मनाने का बहुत प्रयास किया, उत्तर उन्हें फिर भी नहीं मिला। दशरथ भी भूमि पर बैठ गए, विनती करते रहे।
हाँ मैं बीमार हूँ, कैकेयी ने कहा। मैं अपनी बीमारी के संबंध में आपको बताऊंगी, लेकिन पहले आप एक वचन दें, मैं जो मांगूंगी उसे पूरा करेंगे। राजा ने तत्काल हामी भर दी, कहा मैं राम की सौगंध खाकर कहता हूँ कि तुम्हारी हर इच्छा पूरी करूंगा। तो क्या होता है दोस्तों, ये मोह की बातें हैं सारी जो अब इस वक्त हम पढ़ रहे हैं ना। मैं आपको एक और ऐसा वचन वाला पॉइंट याद दिलाती हूँ जो कि भीष्म पितामह ने की थी। पितामह भीष्म तो उनका नाम बाद में पड़ा था, पितामह नाम उनको बच्चों ने ही दिया था, नाती पोतियों से उनको मिला था, नाम तो उनका भीष्म पड़ गया था, लेकिन उससे भी पहले उनका नाम था देवव्रत, गंगा पुत्र देवव्रत थे वो। और अपने पिता से उनको भी बहुत मोह था। जैसे यहाँ पे दशरथ को मोह है, मोह सिर्फ एक इंसान से नहीं हो सकता, जिसके अंदर मोह की प्रॉब्लम है ना, अटैचमेंट की प्रॉब्लम है, उसको बहुत लोगों से अटैचमेंट हो सकती है। जैसे कैकेयी से इनको अटैचमेंट थी, कैकेयी से भी बहुत ज़्यादा अटैचमेंट थी दशरथ को, और दशरथ कैकेयी का ये हाल नहीं देख सकते थे। और on top of that Kaikeyi उनकी फेवरेट थी, वो most time most of the time Kaikeyi के साथ ही बिताते थे। तो ये अटैचमेंट ऐसी चीज़ है दोस्तों, इससे हमेशा दूर रहना, क्योंकि अटैचमेंट में कई दफ़े हम ऐसे वचन दे देते हैं, ऐसे प्रॉमिसेस कर देते हैं, ऐसी बातें बोल देते हैं या ऐसा बिहेवियर दिखाते हैं जिसका बाद में हमें भी पछतावा होता है। भले ही जो हमारा व्यक्ति है, जो भी हो सकता है, उसके उससे हमारी अटैचमेंट है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं कि वो हर वक्त सही हो। जब वो सही नहीं होता और आपकी अटैचमेंट होती है, फिर भी आप उनकी साइड लेते हो और उनको गलत करने में प्रोत्साहित करते हो, ठीक है। तो ऐसे ही भीष्म ने किया। जब मत्स्य कन्या से उनके पिता शांतनु को प्रेम हो गया, तो आओ देखा ना ताओ, बस पिता का जो ब्रोकन हार्ट था या जो भी उनका सिचुएशन था, उसमें भीष्म ने सोचा, जो भीष्म बन गए प्रतिज्ञा लेके, देवव्रत ने सोचा कि चलो मैं अपने पिता के लिए ये त्याग कर देता हूँ। आगे जाके महाभारत में जितनी भी प्रॉब्लम्स आई हैं वो कहीं ना कहीं इस वजह से भी आई क्योंकि जो असली राजा था देवव्रत, वो राजा नहीं बन पाया। ये जो बॉलीवुड वाले लोग हैं ना दोस्तों, ये क्या करते हैं, ये हमारी जो ये टेक्स्ट हैं, जो हमारे इतने प्योरिटी भरे धमाकेदार टेक्स्ट हैं, इनमें से डायलॉग चुराते हैं और बाद में क्रेडिट भी नहीं देते। असली डायलॉग तो ये था, ये है अभी भी, कि रघुकुल रीति सदा चली आए, प्राण जाए पर वचन ना जाए। इसका डायलॉग बना दिया कि भाई एक बार जो मैंने कमिटमेंट कर दी उसके बाद तो मैं खुद की भी नहीं सुनता। तो ये तो रामायण से ही कॉपी किया ना। और उसके बाद एक और था, मूवी आई थी प्रेम रतन धन पायो। एक्चुअली में ये गाना है पायो जी मैंने राम रतन धन पायो। राम रतन धन पायो किसने कहा था? मीरा जी ने कहा था। मीरा जो थी वो कृष्ण की बहुत बड़ी भक्त थी, लेकिन मीरा ने भी बहुत दुख उठाए थे क्योंकि उनकी जिससे शादी हुई थी, जो उनका ससुराल था, वहाँ पे उनको बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं मिलता था, सब उनको कॉन्स्टेंटली परेशान करते थे। और उसके बाद उन्होंने एक गुरु बना लिए, एक चमार गुरु से उन्होंने दीक्षा ली।
और वो रानी इतनी अमेजिंग है, मैं तो किसी दिन मीरा जी के भी बारे में बात करूंगी डिटेल में, वो इतनी अमेजिंग है, वो कभी ये धर्म जाति ये सब नहीं देखती थी, वो सिर्फ एक प्योर डिवोटी थी जो कृष्ण की भक्ति करती थी। वो मंदिर जाती थी तो उनके पति ने और उनके ससुराल वालों ने पहले तो उनका मंदिर जाना ही बंद कर दिया, घर पे ही मंदिर बना दिया कि भाई हमारे घर की रानी ऐसे मंदिर में नहीं जाती, जबकि पूरा बचपन वो उस मंदिर में जाती थी। तो ये भी एक फेमिनिन एनर्जी के साथ एक खिलवाड़ है, फेमिनिन एनर्जी की डिसरिस्पेक्ट है। मतलब ये तो कोई गलत काम भी नहीं कर रही, ये तो सिर्फ भक्ति कर रही थी, मंदिर जा रही थी या अच्छे काम ही कर रही थी, एक स्पिरिचुअल लेडी थी। तो उससे भी उन्होंने बोला कि नहीं भाई हमारी क्वीन ऐसा नहीं कर सकती, हमारी क्वीन कैसे जाके रोड पे घूमे, कि हमारी क्वीन क्यों मंदिरों में जाए। तो इतना ज़्यादा टॉर्चर, इतना ज़्यादा इमोशनल प्रेशर उनके ऊपर था। लेकिन क्या हुआ कि उनको भी राम नाम मिल गया और उन्होंने राम नाम जपना शुरू कर दिया। राम नाम जपने का ये मतलब नहीं है कि आप अपने इष्ट भगवान को छोड़ दें, आप जिनको भी मानते हैं आप उनको मानना कंटिन्यू कर सकते हैं। और सबसे हैरानी की बात यह कि राम नाम जपने से जो भक्ति जिनकी आप कर रहे होते हो वो भक्ति आपकी और स्ट्रांग हो जाती है। तो मीरा जो कृष्ण की भक्त थी तो इतनी परेशान रहती थी, लेकिन जब उन्होंने राम नाम जपना शुरू कर दिया तो उनके अंदर इतना कॉन्फिडेंस आ गया कि वो अपने पति के बिना फिर अकेले भी रही काफ़ी टाइम। बाद में उनके पति ने उनको सॉरी बोला, बहुत कुछ बोला, फिर उनसे माफ़ी वाफ़ी मांगी, उनको वापस लेकर आए। लेकिन वो जो ससुराल वाले थे वो उनको टॉर्चर करते ही रहे और इतना बुरा टॉर्चर किया कि बाद में उनको जहर का प्याला तक पिलाने की जो जो उनको पनिशमेंट मिली थी, पब्लिकली जहर का प्याला उन्होंने पिया था। तो ये क्यों पिया था? क्योंकि जस्ट because वो एक भक्त थी, that's it, that's the only crime she committed. मतलब दुनिया में मर्डर हो रहे हैं, खून हो रहे हैं, चोरियां हो रही हैं, रेप्स हो रहे हैं, क्या क्या नहीं हो रहा, लेकिन मीरा के पीछे पड़ गए कि ये भक्ति क्यों करती है। ठीक है, तो वो जब भक्ति करती थी ना, वो इतना भक्ति के अंदर मग्न हो जाती थी। ये उनका फेज राम नाम जपने के बाद शुरू हुआ था। तो उन्होंने ये भजन बनाया था, पायो जी मैंने राम नाम धन पायो, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, पायो जी मैंने। ये भजन है, आप सुन सकते हैं। और उससे पहले वो गाना गाती थी, मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरों ना कोई, जाके सर मोर मुकुट मेरो पति सोई, मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरों ना कोई। तो वो भी सिंगिंग के थ्रू अपने ये जो इमोशंस थे जो राम नाम से उनको मिल गए थे, राम रतन पाके वो इतनी धन्य हो गई थी।
तो जहर का प्याला भी उनका अमृत में कन्वर्ट हो गया था। तो आजकल की दुनिया में क्या होता है, ये जो हीरोज़ के आप कैरेक्टर्स देखते हो ना मूवीज़ में, ये लार्जर देन लाइफ कैरेक्टर्स ये बनाते हैं, लेकिन ये सब ईगो बेस्ड होते हैं। इसमें एक हीरो की आइडेंटिटी जो होती है, हीरो हमेशा ऐसे रोल करता है कि वो एकदम ही महान होता है, एकदम ही पता नहीं क्या होता है, दुनिया से अलग, हीरोइन के लिए लड़ाइयाँ कर रहा होता है, विलन से लड़ रहा होता है, पचास साठ लोगों को एक साथ मार रहा होता है, पीट रहा होता है, ये सब दिखाते हैं मूवीज़ में, ठीक है। लेकिन कहीं पे भी ये नहीं दिखाते कि ट्रुथ क्या है। ट्रुथ ये ट्रुथ के बारे में नहीं बताते, असलियत क्या है कि भाई इतनी पावर, पहली बात तो ये सब नकली है, ये शूटिंग की जाती है, उसमें आप अगर कभी शूटिंग में जाके देखोगे तो आपको पता चलेगा कि इन सब चीज़ों के पीछे कोई असलियत नहीं है, ये सब एक ड्रामा है, नौटंकी है, ठीक है। लेकिन ठीक है, एंटरटेनमेंट है तो एंटरटेनमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से यूथ भी इसे देखती है हर कोई। ये मैं नहीं कह रही कि मैं अगेंस्ट हूँ किसी मूवी के। टेलीविज़न और जो ये हमारा पर्दा है, इवन आज की डेट में सोशल मीडिया है, जितने भी प्लेटफॉर्म्स हैं, जैसा कि मैंने थोड़ी देर पहले ही कहा था कि ये सारे प्लेटफॉर्म्स आप चाहो तो इसे अच्छे के लिए भी यूज़ कर सकते हो, इसमें अच्छी चीज़ें भी देख सकते हो, और एक बार अपना नज़रिया बदल दोगे तो आप वही चीज़ें कैच करोगे जिससे आपका बेनिफिट होगा। वो चीज़ें नहीं कैच करोगे जो बेवकूफ़ानी है, फॉल्स हैं, बिल्कुल झूठ है, ठीक है, बिल्कुल झूठ है, ये कॉपी करते हैं। ऐसे कितने लव सॉन्ग्स हैं जो मैंने सुने हैं जो कि किसी सूफ़ी सिंगर से इंस्पायर्ड होते हैं या किसी ऐसे गाने से इंस्पायर्ड होते हैं, ऐसे भजन से इंस्पायर्ड होते हैं जो एक्चुअली में एक स्पिरिचुअल भजन होता है, लेकिन वो इसको बना देते हैं एक रोमांटिक भजन, उसमें अपना म्यूज़िक डाल देते हैं और वो सिर्फ और सिर्फ हीरो और हीरोइन जो दो कैरेक्टर्स होते हैं उनकी ईगो मसाज की जाती है उसको यूज़ करके। तो ये बहुत ही गलत चीज़ें हैं। क्रेडिट देना चाहिए बॉलीवुड वालों को या हॉलीवुड वालों को, क्रेडिट देना चाहिए कि हम ये डायलॉग्स कहाँ से चुराते हैं, ये डायलॉग्स क्योंकि चोरी हुई ना, अगर क्रेडिट नहीं मिलता तो ये चोरी हुई, राइट। तो बोलो, कभी तो बोलो, कभी तो लोगों को, पब्लिक को या देखने वालों को कभी तो गाइड करो कि भाई वो भी सच्ची रास्ते पे चलें। पर वो क्या करते हैं, वो खुद ही भगवान बन जाते हैं, और खुद ही भगवान बन जाते हैं, खुद ही लार्जर देन लाइफ बन जाते हैं। और लोग भी इतने नाइव होते हैं, इतने इनोसेंट होते हैं या पता नहीं बुद्धू होते हैं, क्या होते हैं कि वो एक इंसान को जिसने वैसे किसी के लिए कुछ नहीं किया, कोई भी हीरो या हीरोइन, कोई भी एक्टर या एक्ट्रेस, जिनका कंटेंट भी ऐसा नहीं होता कि कोई लाइफ चेंजिंग होता है, वो उसको भगवान बना के उसकी पूजा करने लग जाते हैं। ये जो फिल्मों में दिखाते हैं ये तो सब नकली होता है, ये स्क्रिप्टेड होता है। और मैं खुद एक बॉलीवुड राइटर हूँ, खुद मैं लिखती हूँ काफ़ी ज़्यादा, तो जब भी मैं पहले लिखती थी या मैं बॉलीवुड के साथ जब काम करती थी तो इनिशियली जो मेरा फर्स्ट रोल था वो तो एज अ मार्केटियर था। I was marketing for Bollywood movies. तो कई दफ़े मैं सोचती थी कि ये जो कहानी इतनी लार्जर देन लाइफ कहानी है, ये रियल थोड़े ना है, ये तो बिल्कुल भी रियल नहीं है। इसके लिए तो एक एक सीन के लिए पचास पचास सौ सौ रीटेक्स किए जाते हैं। फिर मैंने जब अपनी आंखों से देखा, जब मैं एक्टिवली ये काम कर रही थी तो मैंने अपनी आंखों से देखा कि ये है वो है। और कुछ ऐसी स्क्रिप्ट्स मैंने उस टाइम लिखी थी जिसमें कि सोर्स को बहुत क्रेडिट दिया जा रहा था, या मैंने एक सुपर नेचुरल स्क्रिप्ट ऑलरेडी लिखी है, वो मूवी रिलीज भी हो चुकी है, हॉरर कॉमेडी थी। फिर मैंने कुछ और सुपर नेचुरल स्क्रिप्ट्स लिखी, कहानियाँ लिखी, because मेरा गोल यही था कि मैं लोगों को ये मैसेज दूं मूवीज़ के थ्रू या स्टोरीज़ के थ्रू कि भाई एक हायर पावर है जो हमें शक्ति देती है, जो हमें सब कुछ देती है। लेकिन वहाँ पे मैंने देखा कि बॉलीवुड वालों को वैसा नहीं चाहिए था। वो कहते थे नहीं नहीं, ऐसे ऐसी मूवीज़ कोई नहीं पसंद करता, ये सब नहीं, लोगों को मसाला चाहिए, लोगों को कमर्शियलिज्म वो चाहिए, लोगों को एंटरटेनमेंट चाहिए, लोगों को ऐसे गाने चाहिए, वैसे गाने चाहिए। तो उस वक्त भी दोस्तों मुझे लगता था कि ये क्या कर रहे हैं, ये बिल्कुल ही एकदम ही लोअर फ्रीक्वेंसी वाली चीज़ें कर रहे हैं, इससे कोई बंदा हायर फ्रीक्वेंसी में जाएगा नहीं। और भगवान बना देते हैं ये फिल्म के एक्टर्स को और एक्ट्रेसेस को, एक गॉड मोड पे ले जाते हैं। लेकिन अगर आप, जो कि कैमरे के पीछे मैंने काम किया, अगर आप उनके साथ समय बिताओगे, और काफ़ियों ने मेरे से अपनी प्रॉब्लम शेयर की थी, क्योंकि शुरू से मेरा इस you know एक थेरेपिस्ट वाला एटीट्यूड शुरू से ही था उस वक्त भी, तो मुझसे हमेशा आके बहुत कंफर्टेबल होके मुझसे अपनी प्रॉब्लम्स बताते थे कि मुझे ये बीमारी है, मेरा वो इशू है, या मेरा रिलेशनशिप ऐसा है, या मेरे घर में ऐसा होता है, वैसे होता है। तो मुझे उनकी बातें सुन के लगता था कि यार ये तो ज़्यादा दुखी हैं, शायद एक कॉमन पर्सन की लाइफ इनकी लाइफ से ज़्यादा बेटर होती है, because इनकी लाइफ में बहुत ज़्यादा इनसिक्योरिटीज़ होती है, इनका रिप्लेसमेंट बहुत जल्दी हो जाता है। आज कोई बहुत फेमस होता है, पाँच साल बाद वो नहीं रहता। कुछ लोग तो अच्छी अच्छी हिट मूवीज़ करने के बाद भी गुमनाम हो जाते हैं। तो वो भी एक तरीके से अपनी एनर्जी ही दे रहे हैं, माया नगरी में अपनी एनर्जी दे रहे हैं, उस माया नगरी में जो मारीच ने बनाई थी रावण के कहने पे। तो आप सोचिए माया नगरी है क्या, सिटी ऑफ इल्यूजन्स है क्या। इसमें लोगों को ऐसी बातें बताई जाती है जो रियल ही नहीं होती हैं, जिसमें पीछे कोई स्ट्रांग उसकी बैकबोन ही नहीं होती है। लेकिन रामायण की कहानी आप देखिए, इस कहानी में कोई पॉलिशिंग नहीं की गई है। अगर किसी कैरेक्टर में कोई फ्लॉ है, इंक्लूडिंग श्री राम, जब श्री राम सीता का त्याग करते हैं तो कितने लोग कहते हैं कि ये गलत है, या जब ये तो इंटरनेट पे आप पढ़ सकते हैं कितने लोग कहते हैं गलत है, या जब बाली का वध होता है तो कई लोगों ने, मैंने देखा है ऐसे लिखा है कि बाली को उन्होंने गलत वे से मारा था एंड this and that, क्योंकि उनकी जो अंडरस्टैंडिंग परसेप्शन है वो भी उस लेवल पे गई नहीं है कि वो श्री राम की सच्चाई को, उनकी इनोसेंस को और एट द सेम टाइम उनकी ऑनेस्टी को देख सके और ये भी देख सके कि वो काफ़ी ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग और समझदार भी थे। वो जो भी डिसीजन लेते थे बहुत ही सोच समझ के डिसीजन लेते थे, ठीक है। और उनकी एक एक चीज़ में you know आप अगर ध्यान से देखेंगे तो उनकी एक एक चीज़ में इतनी ज़्यादा बुद्धिमत्ता है कि मतलब कोई हर आदमी उस तरीके का कैरेक्टर नहीं हो सकता। फिर भी सब कैरेक्टर्स में कोई ना कोई फ्लॉ दिखाया गया है, तो हर कैरेक्टर को बहुत ही रियल बनाया है। ऐसे नहीं बनाया कि ये राजा है तो देखो ये ऐसा बहुत महान है। दशरथ का भी फ्लॉ दिखा दिया यहाँ पे। राम की खुद की माँ ही उन्हें वनवास देती है, जिस माँ ने पाल पोस के बड़ा किया होता है, जिस माँ के वो फेवरेट होते हैं। अगर आप धरती पे आओगे ना तो ये सारे इम्परफेक्ट कैरेक्टर्स तो आपको मिलेंगे। रामायण पढ़ने से क्या होता है, लगातार रामायण पढ़ने से एक चीज़ और भी होती है कि आपकी लाइफ में भी जो कैरेक्टर्स होते हैं जिनमें फ्लॉज होते हैं, आप उनसे इतना उलझोगे नहीं। उसके बाद आप डिटैच हो जाओगे सारे कैरेक्टर से। आपको ये लगेगा यार ये तो एक कैरेक्टर ही है, ये जो मेरे सामने हो रहा है, एक सिचुएशन प्ले आउट हो रही है और मुझे इस सिचुएशन में ऑनेस्ट रहना है और सच्चा रहना है। तो ये हम राम के कैरेक्टर से, सीता के कैरेक्टर से, लक्ष्मण के कैरेक्टर से, हर कैरेक्टर से हम कुछ ना कुछ सीख सकते हैं, ठीक है। दशरथ से हम क्या सीखते हैं कि बिना सोचे समझे कभी भी किसी को कोई वचन नहीं देना चाहिए। पहले आप देखो कि वो इंसान क्या रिएक्शन दे रहा है, क्या बिहेवियर दिखा रहा है, और अगर आप कोई कमिटमेंट नहीं कर सको तो मेरे हिसाब से तो आपको कमिटमेंट करनी ही नहीं चाहिए। कमिटमेंट भी इंसान को तब करनी चाहिए जब उसको ये लगे कि हाँ मैं इस चीज़ को कर सकता हूँ, ठीक है। जब राम राजा बनते हैं तो वो सिर्फ अपने पिता की आज्ञा मानते हैं और सीता का त्याग करते वक्त वो बहुत रोते हैं अपने पूर्वजों के आगे कि मुझे क्यों राजा बनाया। वो अपने भाइयों से भी कहते हैं तुम ये राजपाट ले लो, मैं सीता के साथ दोबारा से किसी वन में जाके रह लूँगा। लेकिन फिर उनकी इनर वॉइस उनको कहती है कि क्या कर रहे हो राम, तुम ऐसा कैसे कर सकते हो। You know वो अपने पूर्वजों से इंटरेक्शन करते हैं। ये आगे की उत्तर रामायण में ये सारी स्टोरी हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे तो महाराज दशरथ ने जैसे ही राम की सौगंध ली तो जो लेटी हुई कैकेयी जो इतने नौटंकियाँ कर रही थी, ड्रामे कर रही थी, वो उठ के बैठ गई। फिर बोली आप मुझे वो दो वरदान दीजिए जिसका संकल्प आपने वर्षों पहले रणभूमि में लिया था। महाराज दशरथ ने हामी भर दी। फिर वो बोली कल सुबह राज्य अभिषेक भरत का हो, राम का नहीं। कैकेयी ने कहा। दशरथ ये सुनते कि भौचक्के रह गए, उन पर जैसे कोई वज्र वज्रपात सा हुआ। थोड़ा रुक कर कैकेयी बोली और राम को चौदह वर्ष का वनवास हो। दशरथ का चेहरा सफेद पड़ गया, वो अवाक रह गए, सिर चकराने लगा, वे मूर्छित होकर गिर पड़े। कुछ देर में राजा को होश आया, कैकेयी की ओर देखा, बड़े कातर भाव से बोले ये तुम क्या कर रही हो?
मुझे तो विश्वास नहीं होता कि मैंने यही सुना है। क्या मैंने सही सुना है कैकेयी? पर कैकेयी जो थी वो अड़ी रही। दशरथ कैकेयी की मांग को अस्वीकार करते रहे, मतलब कहते रहे नहीं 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 मैं नहीं मानूंगा, अनर्थ बताते रहे। तब कैकेयी ने अंतिम हथियार चलाया। फिर क्या बोला? आप अपने वचन से पीछे हट रहे हैं। अपने वचन से पीछे हटना रघुकुल का अनादर है। आप चाहें तो ऐसा कर सकते हैं, पर तब आप दुनिया को मुंह दिखाने योग्य नहीं रहेंगे। रही मेरी बात, आप वरदान नहीं देंगे तो मैं विष पीकर आत्महत्या कर लूंगी। ये कलंक आपके माथे होगा। चलो दोस्तों, मैं आपको बता ही देती हूँ कि क्या कहानी थी ककाया की, जो कैकेयी की माँ है। जब यहाँ पे ये इसमें मेंशन नहीं है, ये मैं आपको अलग से बता रही हूँ। जब दशरथ ये सुनते हैं उसकी कैकेयी की बातें, तो वो जवाब में कहते हैं कि तुम बिल्कुल अपनी माँ की तरह हो, तुम्हारी माँ भी ऐसी मतलबी थी, तुम्हारी माँ भी इतनी सेल्फिश और मीन थी। ठीक है, तो अब आप भी जानना चाहेंगे कि ऐसा क्या किया था, क्योंकि कैकेयी ने बिल्कुल वही किया, सेम टू सेम जो उसकी माँ ने किया था। क्वीन ऑफ अश्व अश्वपति थी कैकेयी की मदर। ठीक है, कैकेयी की आ, सात भाई थे और वो एक लौती बेटी थी अपने पिता अश्वपति की, केकाया राज्य की। तो इससे पहले कि कुछ चीज़ें उन्हें रियलाइज़ होती, उनकी माँ को फादर ने छोड़ दिया था, जो राजा थे वहाँ के, उन्होंने हटा दिया था, अपने से दूर कर दिया था। लेकिन रीज़न क्या था? रीज़न ये था कि उनको लगा कि ये जो नेचर है इसका, ककाया का, ये बहुत ही मतलब एक हैप्पी लाइफ, एक हैप्पी फैमिली लाइफ के लिए ऐसा नेचर बहुत ही मुसीबत भरा होता है। ठीक है, तो क्यों करते हैं? क्योंकि जो राजा थे वहाँ के, किंग अश्वपति, वो जो थे उनको एक वरदान मिला था कि वो जानवरों की भाषा को समझते थे, चिड़ियों और जानवरों की। उनके पास ये बचपन से ये गिफ्ट था, या आप जिसे जो भी बोलिए, एक वरदान मिला था उनको कि वो किसी भी जानवर की और किसी भी पक्षी की बातें वो सुनते थे। जैसे हम नॉर्मल इंसान की बातें सुनते हैं ना, दो इंसान खड़े होके बात कर रहे होते हैं, आप मान लो किसी दुकान में चले जाओ, वहाँ दो लोग खड़े होके बात कर रहे हैं, बीइंग अ इंसान आप उनकी बात सुन सकते हो, समझ सकते हो। ऐसा ही गिफ्ट इनको था कि अगर मान लो दो बकरियां खड़े होके बात कर रही हैं, या दो शेर कहीं खड़े हैं, कोई भी खड़ा है, कोई दो पक्षी साथ में बैठे हुए हैं, उनको सब कुछ समझ में आता था, एक एक वर्ड, जस्ट लाइक ह्यूमन बात करते थे। लेकिन इसके साथ एक एक शर्त भी थी, एक कंडीशन भी थी। वो ये थी कि जो भी कॉन्वर्सेशन बर्ड्स और एनिमल्स आपस में कर रहे होते थे, जो उनको समझ में आता था, अगर वो ये किसी और से शेयर करें, किसी और को रिवील करें, तो इमीडिएटली उनकी लाइफ ख़त्म हो जाएगी और वो मर जाएंगे। ठीक है, तो ये पहले से, और ये पत्नी पति को पता होता है, पति की बातें पत्नी जानती है। तो एक दिन वो और उनकी वाइफ यानी कि कैकेयी की माँ जो थी, वो पैलेस गार्डन में वॉक कर रहे थे।
तो वहीं पे दो चींटियां आपस में कुछ बातें कर रही थी और कुछ जोक क्रैक किया उन्होंने, या मतलब उनकी जो बात थी वो राजा अश्वपति को बहुत फनी लगी। जैसे ही उन्होंने उनकी दो वो बातें सुनी तो उनको बहुत तेज हंसी आ गई। और कॉन्वर्सेशन था ही इतना इंटरेस्टिंग कि जो किंग भी था वो बड़े ध्यान से सुन रहा था। पत्नी तो साथ में थी ही, लेकिन किंग का ध्यान उधर चला गया, जहाँ उन दो जानवरों की या जो भी चींटियों की बातों पे चला गया, और वो खिलखिलाकर हंस उठे। तो ककाया को बड़ी क्यूरियोसिटी हुई कि भाई ये ऐसा क्या है, you know, ये जो इतना हंस रहे हैं। तो जानते हुए भी कि किंग के ऊपर इसके साथ एक कंडीशन अटैच्ड है, वो फिर भी जिद करने लगी कि मुझे आप ये बताइए कि आप क्यों हंस रहे हैं। तो वो पीछे ही पड़ गई, जबकि वो उनको इतना बड़ा उसके साथ वो मिला था कि उनकी मौत हो जाएगी। जब ये बिहेवियर राजा अश्वपति ने देखा तो ये रिपीट होता गया, नहीं बताओ नहीं बताओ मुझे। वो रोने धोने लगी। उन्होंने कहा अरे रानी रहने दो, मेरे को नहीं मैं बता सकता, प्लीज़ अंडरस्टैंड करो। पहले तो प्यार से समझाया, लेकिन वो नहीं मानी, जिद करने लगी बच्चे की तरह कि नहीं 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 मुझे तो जानना है। तो राजा ने तंग आके फिर रियलाइज़ किया कि ऐसी पत्नी जो है, ऐसी पत्नी को अपने साथ रखना बिल्कुल गलत है, ये मुझे बर्बाद कर देगी, क्योंकि इसको मेरी मौत का इसको पता है कि अगर मैं बता दूंगा तो मेरी मृत्यु हो जाएगी। उसको उसकी भी चिंता नहीं, मतलब कितनी सेल्फिश है। सेल्फिश होने की भी इतनी एक हद होती है कि उसको सिर्फ ये जानना है कि चींटियों के बीच में क्या बातें चल रही हैं, उसके लिए वो अपने पति की मौत से भी तैयार है। She was okay कि वो मर जाए, मुझे लेकिन बता दे वो दोनों क्या बातें कर रही थी, क्यों वो हंसे। तब यहाँ पे उन्होंने उनको वहां से हटा दिया था और रानी को अपने माता पिता के घर भेज दिया था। तो यही बात दशरथ कहते हैं कैकेयी से कि तुमने भी वही किया जो तुम्हारी माँ ने किया था, तुम्हें मेरी कोई चिंता नहीं है। अभी तो दशरथ की अभी मृत्यु होने वाली है, यहाँ पर तो पता नहीं था ना कि दशरथ, यहाँ तक नहीं पता था कि दशरथ आगे जाके पुत्र वियोग में मर जाएंगे, ठीक है, या उनको इतना दुख होगा, ठीक है। तो राजा ने जो किया, अश्वपति ने जो किया वो बहुत सही किया। ऐसे लोगों के साथ बिल्कुल ऐसा ही व्यवहार करना चाहिए, you know, जो ककाया से के साथ हुआ, कैकेयी की माँ के साथ हुआ, ठीक है। अब देखिए कहानी कैसे बनी कि जब ककाया को निकाल दिया, एक्साइल मिल गया, उसके बाद दासी मंथरा ने ही कैकेयी को पाला और उसके बाद ये सारी मतलब शिक्षाएं दी कि पति ऐसे होते हैं, पतियों पे ट्रस्ट नहीं करना चाहिए, सारे पति ऐसे ही निकलते हैं। और ये बाद में यूज़ भी किया मंथरा ने दशरथ के अगेंस्ट भी कि दशरथ भी ऐसे ही हैं, वो भी मतलब ही हैं, उनको भी ये है वो है। क्योंकि मंथरा बचपन से कैकेयी को यही पट्टी पढ़ाती रही कि देखो तुम्हारे पिता ने तुम्हारी माँ का त्याग कर दिया, ये नहीं बताया कि क्यों त्याग किया या उस चीज़ पे कम फोकस किया, ऐसे दिखाया कि अगर पूछ भी लिया तो क्या हो गया, पूछने से क्या हो गया, दंड दे देते थोड़े दिनों के लिए, त्याग करने की क्या ज़रूरत थी, है ना।
निकालने की क्या ज़रूरत थी, अपनी रानी को माता पिता के पास भेजने की क्या ज़रूरत थी, खुद से क्यों अलग किया। तो अश्वपति तो यही चाहते थे कि अगर ये यहाँ पे रहेगी मेरी पत्नी आसपास तो ये दिक्कत क्रिएट कर देगी, ये मेरे सारे बच्चों को अपने जैसा सेल्फिश और सेल्फ सेंटर बना देगी। और ये होता भी है, देखिए दोस्तों, माता पिता से बच्चे बहुत कुछ ग्रहण करते हैं। पिता तो बाहर चला जाता है कमाने, सबसे ज़्यादा क्लोज तो माँ ही होती है। अगर माँ दिन भर बच्चों के सामने सेल्फिश हरकतें करे, लोगों को यूज़ करे, नेगेटिव करे, खाली अपना ही सोचे, बच्चों को भी डीमोटिवेट करे, बच्चा कहे माँ मुझे जाना किसी की मदद करने, माँ बोले नहीं नहीं कोई ज़रूरत नहीं मदद करने की, बैठ जाओ चुपचाप घर पे, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, या ऐसे मत कर या वैसे मत कर। तो बच्चे के अंदर अगर कोई नेचुरल एबिलिटी भी होती है, अगर कोई अच्छी एबिलिटी भी होती है, कोई अच्छी क्वालिटी भी, कोई गुण भी होता है, तो ऐसी सेल्फिश और स्वार्थी माओ की वजह से उनका वो गुण चला जाता है। बट अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे माँ तो चली गई, लेकिन मंथरा ने माँ की जगह ले ली और फिर मंथरा ने कभी कैकेयी को छोड़ा भी नहीं और पूरा टाइम इसी तरह की बातों से उसको ब्रेन वॉश करती रही। ठीक है, तो कैकेयी ने जब ये धमकी दी कि मैं विष पी के मर जाऊंगी, मैं आत्महत्या कर लूंगी, तो बेचारे दशरथ जो थे वो बहुत परेशान हो गए और बेहोश हो गए, दोबारा बेहोश हो गए। फिर रात भर बेहोश पड़े रहे, बेसुध पड़े रहे। बीच बीच में उनको होश आता था, फिर वो कैकेयी को समझाते थे, गिड़गिड़ाते थे, धमकाते थे, डराते थे, लेकिन कैकेयी जो थी वो टस से मस नहीं हुई और सारी रात इसी तरह से बीत गई। बेचारे दशरथ के साथ कितना अन्याय हुआ देखिए दोस्तों। अब आते हैं दोस्तों अगले चैप्टर में, राम का वन गमन। कोप भवन के घटनाक्रम की जानकारी बाहर किसी को नहीं थी। यद्यपि सभी रा, सभी सारी रात जागे हुए थे, क्योंकि सब तो अपने काम में बिजी थे कि अगले दिन राज्याभिषेक होना है, युवराज का पद मिलेगा। मतलब युवराज का पद मिलना, राजा के होते हुए जब तक राजा जिंदा है तब तक युवराज का ही पद मिलता है। युवराज का पद मिलना मतलब अब नेक्स्ट राजा यही हो गए, तो that is considered as the same thing. Okay, तो लोग तो काफ़ी एक्साइटेड थे, लेकिन रात भर कैकेयी अपनी जिद पे अड़ी रही। बीच बीच में महाराज होश में आते, उनको समझाते। उधर नगर नगरवासी अलग चीज़ों में बिजी थे। गुरु वशिष्ठ को भी रात को नींद नहीं आ रही थी, आखिर राम का अभिषेक था। तो दिन चढ़ते के साथ चहल पहल और बढ़ गई और हर व्यक्ति उस शुभ घड़ी की प्रतीक्षा में आ गया। तो महामंत्री सुमंत्र कुछ असहज थे, तो वे महर्षि के पास आए और दोनों ने महाराज के बारे में चर्चा की कि पिछली शाम से किसी ने महाराज को नहीं देखा था, क्योंकि वो तो कैकेयी के कोप भवन में चले गए थे ना, और फिर वहीं थे बेचारे। तो वो दोनों सोचने लगे, सुमंत्र भी और वशिष्ठ गुरु भी, कि कहाँ चले गए महाराज। कुछ लोगों के लिए इसका कारण आयोजन की व्यस्तता थी, मतलब जिसको नहीं दिखाई दिए वो यही सोच रहा था कि महाराज कहीं बिजी होंगे। तो महर्षि ने सुमंत्र को फिर राजभवन भेजा। समय तेजी से बीत रहा था, शुभ घड़ी निकट आ रही थी, सारी तैयारियां हो चुकी थी, लेकिन महाराज तो कहीं दिखाई नहीं दे रहे थे। महाराज का तो कोई अता पता ही नहीं था। तो राजभवन पहुंचने के बाद जैसे ही कैकेयी के महल की सीढ़ियां चढ़ते हुए सुमंत्र आगे बढ़ा तो एक कहते हैं ना एक इंट्यूशन हो जाती है, कुछ होने वाला है, वैसा ही एक अनजान डर जो था उसने सुमंत्र को घेर लिया। और उनका जो डर था ऑब्वियसली सही निकला, क्योंकि जब वो अंदर पहुंचे तो देखा कि महाराजा जो हैं वो पलंग पे पड़े हुए हैं, पूरी तरीके से बीमार, दीनहीन, no energy, no motivation, nothing. और सुमंत्र का मन भांपते हुए कैकेयी ने कहा, चिंता की कोई बात नहीं है मंत्रीवर, महाराज राज्य अभिषेक के उत्साह में रात भर जागते रहे, वे बाहर निकलने से पूर्व राम की बात करना चाहते हैं। तो सुमंत्र ने पूछा, कैसी बात? मैं नहीं जानती वो क्या बात करना चाहते हैं, अपने मन की बात वे खुद राम को ही बताएंगे, आप राम को बुला लाइए। तो दशरथ ने बहुत क्षीण स्वर में राम को बुलाने की आज्ञा दी। सुमंत्र के मन में कई तरह की आशंकाएं थी, पर वे उन्हें टालते रहे। और राम के निवास के बाहर भारी भीड़ लगी हुई थी, लक्ष्मण भी वहीं थे। भवन को सजाया गया था, उसकी चमक दमक देखने योग्य थी, लेकिन सुमंत्र को देख के वहां पे कोलाहल बढ़ गया। लोगों को ऐसा लगा कि ये एक संकेत है राज्य अभिषेक के लिए राम को आमंत्रित करने का। सुमंत्र ने कहा, राजकुमार, महाराज ने आपको बुलाया है, आप मेरे साथ चलें। कुछ ही पल में राम वहां पहुंच गए जहां पे राजा दशरथ और कैकेयी थी, और लक्ष्मण भी उनके साथ साथ चले गए। दोनों भाई बड़े विस्मित से थे। वे राजसी वस्त्रों में थे, सजे धजे हुए थे। लोग उनकी जय जयकार करने लगे, पुष्पों की वर्षा होने लगी। राजकुमार समझ नहीं पा रहे थे कि महाराज ने उन्हें अचानक क्यों बुलाया। लोग समझ रहे थे कि राम तो राज्याभिषेक के लिए जा रहे हैं। महल में पहुंचकर राम ने पिता को प्रणाम किया, फिर माता कैकेयी को प्रणाम किया और राम को देखते कि राजा दशरथ फिर बेसुध हो गए। उनके मुंह से एक हल्की सी आवाज निकली, राम। उन्हें होश आया, तब भी वे कुछ नहीं बोल सके। थोड़ी देर तक चुप ही रहे। असहज सन्नाटा हो गया, मतलब एक होता है ना ऑकवर्ड साइलेंस बोलते हैं असहज सन्नाटे को इंग्लिश में। कोई कुछ नहीं बोला तो राम ने पिता से पूछा, पिताश्री क्या मुझसे कोई अपराध हुआ है? कोई कुछ बोलता क्यों नहीं? आप ही बताइए माते। तो महाराज दशरथ ने जो माता का जवाब फिर ये आया कि महाराज दशरथ ने मुझे एक बार दो वरदान दिए थे, मैंने कल रात वही दोनों वर मांगे जिससे वे पीछे हट रहे हैं। ये शास्त्र सम्मत नहीं है, रघुकुल की नीति के विरुद्ध है विरुद्ध है। कैकेयी ने बोलना जारी रखा, मैं चाहती हूं कि राज्य अभिषेक भरत का हो और तुम्हें चौदह वर्ष का वनवास हो, लेकिन महाराज यही बात तुमसे नहीं कह पा रहे। राम ने जैसे ये बात सुना तो उन्होंने कोई ऐसा रिएक्शन नहीं दिया, कुछ नहीं। राम संयत रहे और उन्होंने दृढ़ता से कहा, पिता का वचन अवश्य पूरा होगा, भरत को राजगद्दी दी जाएगी, मैं आज ही वनवास चला जाऊंगा। राम की शांत और सदी हुई वाणी सुन के कैकेयी के चेहरे पे प्रसन्नता छा गई और दशरथ बेचारे चुपचाप लेटे रहे थे, वहीं पे पड़े रहे। मतलब कैकेयी की तो मनोकामना पूरी हो गई और बहुत ज्यादा स्पंदनहीन राजा दशरथ थे। कैकेयी की ओर देखते हुए उनके मुंह से बस एक शब्द निकला, धिक्कार। जैसे हम बोलते हैं ना शेम ऑन you, वैसे हिंदी में कहते हैं धिक्कार। मतलब seriously he was like must have felt so betrayed उस टाइम पे ना, अपनी पत्नी के द्वारा ही। कैकेयी के महल से निकलकर राम सीधा अपनी माँ के पास गए। उन्होंने माता कौशल्या को कैकेयी भवन का पूरा विवरण दिया और अपना निर्णय सुनाया। राम वन जाएंगे। कौशल्या ये सुनकर सुध खो बैठी। लक्ष्मण अभी तक तो शांत बैठे हुए थे क्योंकि वो आपने देखा भैया के साथ ही थे, लेकिन उन्हें इतना गुस्सा आ रहा था, वो पूरे क्रोध से भरे हुए थे। और राम ने लक्ष्मण को समझाया और उस उनसे वन जाने की तैयारी करने के लिए कहा कि तुम मेरा सारा अरेंजमेंट कर दो भाई, अब मैं यहाँ से निकल रहा हूँ। कौशल्या का मन था कि राम को रोक लें, वन ना जाने दें, राजगद्दी छोड़ दें। उन्होंने कहा कि तुम वन मत जाओ, तुम राजगद्दी ही छोड़ दो, फिर तुम यहाँ पे रह सकते हो। अभी तो तुम्हें इसलिए भेजा जा रहा ना क्योंकि तुम युवराज बन सकते थे या तुम किसी के रास्ते में आ रहे हो। तो उन्होंने बोला बेटा तुम यहीं पे रहो मेरे साथ। पुत्र ये राजाज्ञा अनुचित है, उसे मानने की आवश्यकता नहीं है। तो राम ने नम्रता से अपनी माँ को उत्तर दिया, ये राजाज्ञा नहीं पिता की आज्ञा है, ये राजा की आज्ञा नहीं है माते, उनकी आज्ञा का उल्लंघन मेरी शक्ति से परे है, आप मुझे आशीर्वाद दें। तो देखिए कितने अमेजिंग है राम, कोई रिएक्शन नहीं, कोई नेगेटिव एनर्जी नहीं, कोई क्वेश्चन नहीं, कुछ नहीं। लक्ष्मण से राम का संवाद जारी रहा। राम ने वनगमन को भाग्यवश आया उलट फेर कहा। लक्ष्मण इससे सहमत नहीं थे, वे इसे कायरों का जीवन मान रहे थे। उन्होंने राम से कहा, आप बाहुबल से अयोध्या का राज राज, ये लक्ष्मण का कैरेक्टर इसलिए मेरा फेवरेट कैरेक्टर है। वो कहते हैं कि आप बाहुबल से अयोध्या का राज सिंहासन छीन लें, देखता हूं तो हूं कौन विरोध करता है, मतलब देखता हूं कौन विरोध करता है।
तो राम कहते हैं कि अधर्म का सिंहासन मुझे नहीं चाहिए, मैं वन जाऊंगा, मेरे लिए तो जैसा राज सिंहासन है वैसा ही वन है। कौशल्या ने स्वयं को संभाला, उठी और राम को गले लगा लिया। वे राम के साथ वन जाना चाहती थी। राम ने मना करके कह दिया कि वृद्ध पिता को आपके सहारे की अधिक आवश्यकता है। कौशल्या ने राम को विदा करते हुए कहा, जाओ पुत्र, दसों दिशाएं तुम्हारे लिए मंगलकारी हों, मैं तुम्हारे लौटने तक जीवित रहूंगी। कौशल्या एक ऐसी माँ थी दोस्तों जो कि बहुत ही निस्वार्थ भाव से अपने पुत्र को प्रेम करती थी। और वो इस बात का पता यहाँ से चलता है कि उन्होंने कहा कि मुझे भी वन जाना है। और कोई माँ होती और कोई रानी होती तो सोचती कि राजमहल के सुख छोड़ के मैं क्यों जाऊँ जंगल जंगल। कहीं ना कहीं लोग जो होते हैं आजकल के जो रिलेशनशिप्स है आजकल की दुनिया में, बहुत सी माओं को एक नार्सिसिस्टिक पर्सनालिटी डिसऑर्डर होता है जिसका कोई इलाज भी नहीं है बाय the way, जिसका खाली एक ही इलाज है वो है आध्यात्मिकता। और वो भी तभी होता है जब कोई इंसान अपनी मर्ज़ी से अपना इलाज करना चाहे और सोचे कि हाँ भाई मुझ में कोई कमी है, कोई गलती है। तो ये क्या हो गया है, बहुत सी माएँ आजकल बहुत मटीरियलिस्टिक हो गई हैं। वो उस संतान से ज़्यादा प्यार करती हैं जो ज़्यादा धन कमाता है, बजाय उसके जो कि थोड़ा कम कमाता है, या हो सकता है कि उस संतान के अंदर थोड़ी ऑनेस्टी ज़्यादा है या कोई ऐसा काम करता है जिसको बहुत पसंद करता है, जो भी अपना जीवन जैसे भी चला रहा है, लेकिन माँ का सपोर्ट उसको ज़्यादा जाता है जिस बच्चे के पास बड़ी गाड़ी है या बड़े you know महल हैं, बंगलोज हैं। उस तरीके से माँ भी अपना फेवरिज्म करती है बच्चों पे, ठीक है। माएँ, ये बहुत सी माएँ आजकल ये करें, इसमें माओं की गलती नहीं है अगर आप ध्यान से देखें तो, क्योंकि ये सोसाइटी ऐसी है, ये सोसाइटी इतनी मनी माइंडेड हो गई है, पैसों की पीछे दुनिया बिल्कुल पागल हो चुकी है। और जो 2020 में जो पेंडेमिक आया धरती पे, इसकी वजह से कहीं ना कहीं लोगों की आंखें भी खुली हैं। हाँ, लोग मर रहे हैं, लोग बीमार हो रहे हैं, लोगों के साथ बहुत बुरा हो रहा है, लेकिन एक तरफ ये सब चल रहा है और दूसरी तरफ कुछ ऐसे लोग हैं जो ये देख रहे हैं कि इतना पैसा होने के बाद भी, अस्पताल जाने के बाद भी कई लोग जो हैं वो घर वापस नहीं लौटे। पैसे से जान भी नहीं बच रही है आज की डेट में। और रोटी कपड़ा मकान बेसिक ही तो चाहिए इंसान को जीने के लिए ज़िंदगी। तो जब हमको बेसिक ही चाहिए, रोटी कपड़ा और मकान ही चाहिए, तो उसके अलावा हमें और क्या चाहिए? और जो हमें इतनी सारी चीज़ें चाहिए, जितनी चीज़ों की हम मनोकामनाएं कर रहे हैं दिन ब दिन, कभी हमें ये चाहिए, कभी हमें वो चाहिए, क्या हमें उसकी ज़रूरत भी है? या मरते वक्त या किसी बीमारी में या किसी तकलीफ़ में वो चीज़ हमें खुशी दे पाएगी या हमें निकाल पाएगी?
बाहर न जाने ऐसे कितने लोग हैं जिन्होंने गाड़ियां तो खरीद ली हैं लेकिन उनका लोन चुका चुका के बेचारों का बुरा हाल हो गया है। घर तो खरीद लिए हैं लेकिन लोन चुका चुका के बुरा हाल हो गया है। क्यों? क्योंकि माता पिता की भी, कई माता पिता की भी अपनी औलाद से एक बहुत ज़्यादा हाई एक्सपेक्टेशन हो गई है कि तुमको हम पढ़ाएंगे, तुमको हम लिखाएंगे, तुमको अच्छे स्कूल कॉलेज में भेजेंगे और उसके बाद तुमको इतना धन कमाना ज़रूरी है। तो ऐसे समय में दोस्तों वो माँ महान है जो अपने बच्चों को इस तरह के डिज़ायर्स में नहीं पड़ने देती, जो अपने बच्चों को ये बोलती है कि तुम कुछ भी कमाओ बच्चों, लेकिन शराफत से कमाओ, झूठ मत बोलो, चोरी चकारी मत करो, कोई गलत काम मत करो, तुम कम कमाओ या ज़्यादा कमाओ उससे मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन तुम सच्चाई का जीवन जियो, मुझे उससे ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। कौशल्या वैसी ही माँ थी जो कि बिल्कुल भी उनके अंदर कोई नार्सिसिज्म नहीं था, सेल्फिशनेस नहीं थी। और बेटे ने जैसे ही बोला, मतलब आप देखिए इससे पहले उन्होंने अपने बेटे को ये भी बोला कि तुम ये अयोध्या का जो राज सिंहासन है इसको ही छोड़ दो बेटा, युवराज का पद ही त्याग कर दो, फिर तुम पे ये अप्लाई ही नहीं होगा, ये जो भी वचन दिया है कैकेयी ने। और कैकेयी से जाके कोई लड़ाई नहीं करी, कैकेयी से जाके कोई झगड़ा नहीं किया कि ये तूने क्या किया। जो कैकेयी कर रही है, अपने पति से लड़ रही है और अपना ही सोच रही है, एक सेल्फिश औरत की तरह बिहेव कर रही है, क्योंकि कहीं ना कहीं मंथरा ने कैकेयी के इसी जो ये बीमारी होती है ना दोस्तों, ये बीमारी कई युगों में कई लोगों में होती है, बट पहले के युगों में कम लोगों में होती थी, क्योंकि पहले के लोगों में ईगो कम होती थी। आजकल की दुनिया में ईगो बहुत ज़्यादा है, अहंकार बहुत ज़्यादा आ गया है। चार पैसे कमाने का अहंकार आ गया, दो गाड़ियाँ खरीदने का अहंकार आ गया है, चार ब्रांडेड कपड़े खरीद लिए तो अहंकार आ जाता है, कोई अच्छा मोबाइल ले लिया तो अहंकार आ जाता है, किसी भी बात से अहंकार आ सकता है आज की दुनिया में, खूबसूरती का अहंकार आ जाता है। तो ये ये ज़माना ही ऐसा है। करेंटली हम जिस जनरेशन में जी रहे हैं, this is the most narcissistic generation of all times. तो आप देखिए नार्सिसिज्म कितना कूट कूट के भरा है आजकल की दुनिया में। और कैकेयी को मंथरा ये कह के ज़्यादा अच्छी तरह से कन्विंस करती है कि अगर तूने भरत को राजा नहीं बनने दिया ना, तो तू बाद में कौशल्या की दासी बन जाएगी, तेरा जितना भी ये अभी चल रहा है अच्छा खासा तेरी लाइफ चल रही सब खराब हो जाएगी। तो कई उसने कैकेयी ने सोचा अरे ये क्या, मैं अपनी वो थोड़े ना जाने दूंगी, मेरी जो इतनी अच्छी लाइफस्टाइल है, जो मैं अभी महाराज की फेवरेट हूँ और ये हूँ वो हूँ, और मेरा बेटा राजा बनेगा तो मैं महारानी बनूंगी। तो उसने अपना भी सोचा। कई लोग ही कहते हैं कि कैकेयी ने ना सिर्फ अपने बेटे का सोचा, नहीं, कैकेयी ने अपना ज़्यादा सोचा। Kaikeyi was a very selfish woman, क्योंकि अगर वो अपने बेटे का सोचती ना वाकई में, तो वो जानती थी कि भरत अपने भाई राम से कितना प्यार करते हैं।
वो जानती थी ये बात कि चारों भाइयों में हद से ज़्यादा प्यार है। जब मेरे बेटे भरत को पता चलेगा तो वो कभी एक्सेप्ट नहीं करेगा, और तो और उसको दुख भी होएगा। लेकिन उसने अपने बेटे के दुख का, अपने बेटे के दिल टूटने का, अपने बेटे के स्वभाव का उस माँ को कुछ पता ही नहीं था। इसीलिए कैकेयी आज तक बदनाम है। इतने युग निकल गए, आज तक लोग कैकेयी को इसी नज़र से देखते हैं। क्यों? क्योंकि उसने अपने पुत्र की, अपने पुत्र के सच्चे प्रेम को, सच्चे भाव को नहीं समझा। अगर वो अपने बड़े भाई से प्यार करता है, जो कि एक सौतेला भाई है वैसे तो, तो उसमें क्या बुराई है? और अगर भरत का जो स्वभाव था, अभी आप भरत के बारे में भी पढ़ेंगे आगे जाके, हम पढ़ेंगे, डिस्कस करेंगे। भरत का जो स्वभाव था वो बहुत ही सेवाधारी स्वभाव था। वो महाराज के भी बहुत अच्छी सेवा करते थे, सिंहासन की भी करते थे, लेकिन बचपन से ही उन्होंने अपने भाई को ही राजा के रूप में देखा था। वो भैया के भक्त थे। एक होता है भैया का भाई और एक होता है भाई का भक्त। तो जब कोई अपने भाई का भक्त होता है ना, तो फिर वो अपने भाई के अगेंस्ट कुछ नहीं सुन सकता, फिर चाहे उसकी माँ ही क्यों ना सामने हो। तो जब भरत के सामने ये बात आई थी और अब आगे आएगी कहानी में, तो आपको पता चलेगा कि उनको कितना दुख पहुंचता है। तो कैकेयी अगर एक सेल्फलेस माँ होती, एक सच्ची माँ होती ना, तो वो कभी ऐसा नहीं करती। तो कैकेयी और कौशल्या के बीच में आप देखिए कितना कैरेक्टर डिफ्रेंसिएशन है। आगे जाके कैकेयी का भी स्वभाव चेंज होता है, लेकिन वो सब कुछ हो जाने के बाद चेंज होता है। जब बहुत बड़ा लॉस, जब बहुत बड़े झटके से वो गुजरती है, तब उसको अकल उसकी ठिकाने आती है। तो नार्सिसिज्म में ये भी देखा जाता है, जो नार्सिसिस्टिक लोग होते हैं ना, जब तक उनके पैरों तले ज़मीन ना निकल जाए, जब तक किसी के साथ बहुत बुरा ना हो जाए, वो भी उसके साथ जो उनका ही बहुत प्रिय हो या उनकी आंखें किसी ऐसे तरीके से ना खुले, तब तक वो होश में नहीं आते, जो कि हमारे सोसाइटी में आजकल दिखाई दे रही है, हमारे सोसाइटल वर्ल्ड में दिखाई दे रही है, जिसमें कि लोगों की आंखें तब खुल रही हैं जब किसी की जान जा रही है, जब लोग मर रहे हैं, जब कोई अपना जा रहा है, तब उनको रियलाइज हो रहा है कि ये मैं क्या कर रहा हूँ या कर रही हूँ, ये क्या पागलपन में मैं फंसा पड़ा हूँ। छोटी सी जिंदगी है, चार दिन की जिंदगी है, इसमें अच्छे काम करो, इसमें सेवा करो, इसमें सबसे प्यार करो, लोगों के लाइफ में पॉइजन मत डालो, जहर मत घोलो, उनको फिर रियलाइज होता है। किसी भी औलाद के लिए सबसे ज़्यादा जब दुख होता है ना, वो तब होता है जब उसकी खुद की माँ उसके साथ गद्दारी करती है। ये सबसे बड़ा दुख होता है किसी भी संतान के लिए। संतान सब कुछ बर्दाश्त कर सकती है, लेकिन ये गम जो है, ये जो दुख है, इसको पीने में, इस जहर के घुट को पीने में थोड़ा सा वक्त लगता है। इतनी आसानी से ये घाव जो है, जो घाव है, ये भरता नहीं है इतनी आसानी से। तो भरत के बारे में सोच के तो मुझे अभी से ही बुरा लग रहा है कि जब भरत को पता चलेगा कि उसकी खुद की माँ गद्दार निकली, उसकी खुद की माँ ने सिर्फ अपना सोचा, अपना राजपाट सोचा, अपना लाइफस्टाइल के बारे में सोचा कि मैं अच्छे से रहूं, मेरा ऐसा वो हो, मेरा ये हो, मेरी चले हर जगह, मैं बॉस बन के घूमूं। तो कितना ही गलत किया कि भरत को एक तरफ तो भाई के जाने का दुख, ठीक है, भाई के साथ धोखा हुआ उसका दुख, फिर अपने साथ धोखा हुआ उसका दुख होएगा, और फिर उसके बाद पिता की मृत्यु भी उनको ही बाद में झेलनी पड़ेगी, सब कुछ उन्हें ही मैनेज करना है।
तो इसीलिए राम और जो उनके भाई हैं सबने एक तरीके से जो ये पेन था, ये वनवास का पेन था, ये जो दो वरदान कैकेयी ने मांगे थे, इससे एक सिर्फ राम, श्री राम की और लक्ष्मण की सीता की ज़िंदगी पे असर नहीं पड़ा था, इससे सबके दिल टूट गए थे, सब दुखी हो गए थे। इतने सारे लोगों को हर्ट किया कैकेयी ने, इतने सारे लोगों को टॉर्चर किया सिर्फ अपनी पोजीशन मेंटेन करने के लिए। तो हम आज के समाज में हम इसको ऐसे देख सकते हैं कि बहुत से लोग ये सब करते हैं अपनी छोटे छोटे सुखों के लिए, अपनी छोटी छोटी लाइफस्टाइल इश्यूज़ के लिए किसी को भी दुख पहुंचा सकते हैं। ठीक है, कहीं पे भी कुछ भी कह सकते हैं, कहीं पे भी लड़ाइयाँ करवा देते हैं, कहीं पे भी आग लगा देते हैं, कहीं पे भी अपने मुंह से ऐसे ऐसे वचन बोलते हैं। कहीं कहीं तो बहुत ही स्वीट टॉकर्स होते हैं, बड़ी स्वीटली, बड़े हंसते हंसते जहर का गोला आपके ऊपर छोड़ देते हैं। विष बुझा बाण जैसे बोलते थे ना पहले, विष बुझा बाण होता है उनके शब्दों में। मुंह से तो बड़े प्यारे होते हैं, जैसे मुंह में राम राम बगल में छुरा, इसी को कहते हैं। मुंह से तो बड़ी अच्छी अच्छी बातें करते हैं, हंस हंस के बात करते हैं। इसीलिए कई दफ़ा मुझे मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस में भी मुझे वो लोग ज़्यादा अच्छे लगते हैं जो स्ट्रेट फॉरवर्ड होते हैं, क्योंकि वो अपनी जो एक्सपेक्टेशन है ना आपके साथ लिमिटेड रखते हैं। आपको पता है कि ये ऐसा ही है व्यक्ति, इससे मुझे ये उम्मीद नहीं लगानी है, इसके साथ मुझे ऐसे नहीं वैसे बात करनी है, या जितनी भी है लिमिटेड बात करनी है, काम की बात करनी है और जाना है। पर ये जो स्वीट टॉकर्स होते हैं ये आपके साथ घंटों घंटों बातें कर सकते हैं, आपके साथ सारी भगवान की, यूनिवर्स की, इसकी उसकी, ये सारी बातों में चैम्पियन होते हैं। ठीक है, तो इतने चैम्पियन होते हैं, मीठी मीठी बातें करते हैं और मीठी मीठी बात करते करते बीच में अपना एक विष बुझा बाण छोड़ देते हैं, और वो ऐसा इफेक्ट करता है कि उस वक्त तो रियलाइज़ नहीं होता, बात करते वक्त पता नहीं चलता, लेकिन जब आप चले जाते हो वहाँ से, अपनी दुनिया में वापस जाते हो, फिर आपको वो बात टॉर्चर करती है कि यार उस बंदे ने मुझे वहाँ पे हंसते हंसते ऐसे बोल दिया। ठीक है, तो ये बातें ये बातें जो है ये मैं आपको इसलिए कह रही हूँ क्योंकि ये सब बातें बड़ी इंपॉर्टेंट है कि हम अपने अंदर और अपनी लाइफस्टाइल में जब देखेंगे ना तो हमको पता चलेगा कि रामायण कैसे, आधुनिक युग हो या कोई भी युग हो, किसी भी युग में रामायण कैसे कितनी अच्छी ये एक हमें सीख देती है। कहानी ऐसी इतनी इंटरेस्टिंग है, इस कहानी को आप एक बार क्या, आप इसको सौ बार क्या, आप इसको हज़ार बार क्या, आपको इसको कितनी बार भी आप इसे पढ़ें और कितनी बार भी आप इसको सुनें, आपका कभी मन नहीं भर सकता। पुनी पुनी सुनी, पुनी पुनी कितने हूँ सुने सुनाए, हिय की प्यास बुझत ना बुझाए। मतलब कितनी बार भी आप सुन लो और सुना लो, लेकिन दिल की प्यास आपकी बुझ ही नहीं सकती है। अगर एक बार आपका रामायण में इंटरेस्ट जाग गया तो, रामायण में इंटरेस्ट, ऐसा कहते मेरे मास्टर्स ने कहा है कि रामायण में जिसका इंटरेस्ट जाग जाता है वो बहुत लकी इंसान होता है, और जिसका नहीं जागता वो बहुत ही अनलकी होता है, उसका दुर्भाग्य होता है वो कि उसका रामायण जैसी कहानी में, ये कहानी इतनी प्योर कहानी है, इस कहानी में ऐसे ऐसे ट्विस्ट और टर्न्स हैं, हर एक चीज़ इस कहानी में है। दुनिया की कोई भी ऐसी कहानी नहीं जो इतनी पॉपुलर है और इतनी फेमस है। और ये तो हमको लगता है कि ये भारत में पॉपुलर है, ऐसा नहीं है। बहुत से ऐसे देश हैं जहाँ पे राम के भक्त बहुत हैं, राम सीता की कहानी बहुत पॉपुलर है। कौशल्या भवन से निकलकर राम सीता के पास गए, सारा हाल बताया, विदा मांगी और माता पिता की आयु का उल्लेख किया, उनकी सेवा करने का आग्रह किया और कहा, प्रिय तुम निराश मत होना, चौदह वर्ष के बाद हम फिर मिलेंगे। राम के वनगमन का समाचार जब तक तब तक सीता के पास नहीं पहुंचा था। राम को देखकर कुछ आशंका हुई और अनिष्ट की। राम ने विदा मांगी तो सीता व्याकुल हो गई, क्रोधित भी हुई, निर्णय पर प्रतिवाद किया। राम नहीं माने तो सीता ने उनके साथ जंगल जाने का प्रस्ताव रखा। सीता ने कहा, मेरे पिता का आदेश है कि मैं छाया की तरह हमेशा आपके साथ रहूं। अतः राम को उनकी बात माननी पड़ी। तभी लक्ष्मण भी वहां आ गए, वह भी साथ जाने को तैयार थे। राम ने उन्हें इसकी स्वीकृति दे दी और शीघ्र तैयारी करने को कहा। लक्ष्मण तो भाई शेष नाग हैं। विष्णु और लक्ष्मी के साथ वैकुंठ में हमेशा कौन होता है? लक्ष्मण। ये तीनों तो हम सदा सदा के साथ ही हैं। लक्ष्मण की शैया पे, शेषनाग की शैया पे ही विष्णु और लक्ष्मी बैठते हैं, ठीक है। और ऐसा कहते हैं कि ट्विन फ्लेम वाले अगर यहाँ पर हैं इस वक्त सुनने वाले, ट्विन फ्लेम वर्ल्ड में कहा जाता है कि आप जब मैस्कुलिन और फेमिनिन एनर्जी को बैलेंस में ले आते हो तो आप यूनियन में जाते हो। लेकिन ये इनकम्प्लीट इन्फॉर्मेशन है, क्योंकि बहुत से ऐसे ट्विन फ्लेमर्स हैं जिनको एक्चुअली पता ही नहीं है कि ये कॉन्सेप्ट इंडिया से आया है और भारत से ही हमारे जो ओरिजिनल Twinflame Guru हैं वो सीता और राम ही हैं। शिव पार्वती भी सीता राम के वो थे एक तरह से, भक्त भी नहीं हम कहेंगे। खैर शिव तो उनको प्यार करते थे, दिन भर राम नाम जपते थे, ठीक है, और उनके सामने पैदा भी हुए थे शिव के सामने ही, क्योंकि शिव एक दूसरी डायमेंशन में है, कॉस्मिक रियलिटी में वो एक दूसरी डायमेंशन में है जिसमें उनकी एजिंग नहीं हो रही है आफ्टर अ सर्टेन पॉइंट, है ना। तो वहां से पार्वती और शिव पूरा वो देखते थे, उनकी बातें, उनकी लाइफस्टाइल, जहां जहां पे जो जो होता है। और मैंने आपको बताया कि रा, रामायण की कहानी की सबसे पहली शुरुआत खुद शिव ने की थी, ठीक है। तो वो तो एक तरह से आप कह सकते हो कि यहाँ पे तो कोई फॉलोअर शब्द भी नहीं हम यूज कर सकते, क्योंकि राम जो थे वो शिव की पूजा करते थे और शिव जो थे वो राम नाम जपते थे और उनको पता था कि ये विष्णु का रूप है। तो अगर आप शिव पार्वती को देखें, आप राम सीता को देखें, या विष्णु और लक्ष्मी को भी देखें, या फिर राधा कृष्ण को देखें, आप किसी को भी अगर देखें तो मैस्कुलिन और फेमिनिन एनर्जी के पास आने से कंप्लीशन नहीं होता है। कंप्लीशन तब आता है जब अपने एनिमल किंगडम के आप किसी दोस्त को पहचानो और एनिमल किंगडम की आप इज्जत करो, क्योंकि हम इस वक्त प्लैनेट अर्थ की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो जैसे विष्णु और लक्ष्मी शेष नाग की शैया पे सारा दिन बैठे रहते थे, शेष नाग ही उनके बेस्ट फ्रेंड हैं, ठीक है। तो एक पुरुष, एक नारी और एनिमल किंगडम का उनका बेस्ट फ्रेंड जो उनका क्लोजेस्ट है। Same goes for Shiva, Shiv है, पार्वती और उनके नंदी है, और शिव है और पार्वती और पार्वती के शेर हैं उनके साथ हमेशा। कई ऐसी फोटोज हैं और कई ऐसी इमेजेस हैं जिसमें पार्वती अकेले रह रही हैं, शिव कहीं है भी नहीं दूर दूर तक, अपने बच्चे गणेश के साथ, गणेश को गोद में लिए, और कुमार नहीं है वहां पे, गणेश के साथ है और ये है आ, उनका शेर है साथ में। तो इसीलिए कहते हैं कि जब आप धीरे धीरे राम कथा में बहुत डीप चले जाते हो, राम नाम जपने लग जाते हो, तो ऑटोमेटिकली आप ये जो नॉन वेज खाना है, या अगर किसी को शराब की एडिक्शन होती है, अल्कोहल एडिक्शन होती है, कोई भी एडिक्शन होती है, तो उसकी वो अनहेल्दी एडिक्शन जो है वो छूटने लग जाती है, क्योंकि उसको प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस से पता लगने लग जाता है कि हम सब एक्चुअली में एक ही हैं। और जो पहले का टाइम था, यानी कि सतयुग था, त्रेता युग था, इवन द्वापर तक भी इंसान और जानवर आपस में बात कर सकते थे, जैसे कि पंचतंत्र की कहानियों में भी दिखाया कि एनिमल किंगडम में सब बातें करते थे। लेकिन जैसे जैसे कलयुग आता है तो कलयुग में इंसान यानी कि आदमी इतना ज़्यादा अपने आप को सुपीरियर समझने लग जाता है, उसको लगता है कि ये जो धरती है ये इसकी कोई वो है, प्रॉपर्टी है, अपनी पर्सनल प्रॉपर्टी है, सारे किराएदार यहाँ पे कुछ सालों के किराएदार हैं, लेकिन भूल जाते हैं, भूल जाते हैं तो जानवरों को मारते हैं, उनका मांस खाते हैं। और ये जो लेदर जैकेट्स लोग पहनते हैं, जो मैं इस पॉइंट पे ज़रूर बोलना चाहूँगी कि ये जो लेदर लोग पहनते हैं और उसको फ्लॉन्ट करते हैं कि देखो मैंने दस हज़ार की लेदर जैकेट ली, देखो मैंने बीस हज़ार की ली, देखो मैंने इस ब्रांड की ली, वो शायद नहीं जानते कि अधिकतर लेदर जो बनता है वो गाय और भैंस के मांस से बनता है, उनकी छाल से बनता है, सबसे ज़्यादा गाय की छाल से। और इंडिया जो है वो लेदर का सेकंड हाईएस्ट एक्सपोर्टर है। अब आप सोचिए कि जिस देश में लोग कहते हैं कि गाय हमारी माता है, और उसी देश में जहाँ कहते हैं कि गाय के अंदर तैंतीस करोड़ देवी देवता रहते हैं, गाय की पूजा कर ली तो सोचो इतने सारे देवी देवताओं की पूजा कर ली, वही देश बीफ का हाईएस्ट एक्सपोर्टर में से एक है और लेदर का भी हाईएस्ट एक्सपोर्टर में से एक है। तो गाय के मांस से, सॉरी गाय की स्किन से कैसे बनता है लेदर, अगर आप सुनेंगे तो आपकी रूह कांप जाएगी। आप ये लेदर जैकेट्स पहनना छोड़ दीजिए, क्योंकि इसमें बहुत बड़ा पाप छुपा है जो कि ये राक्षसों के द्वारा ही बनाया गया था। राक्षसों को शौक था ये सब लेदर जैकेट, लेदर पर्सेस, सांप पकड़ लेंगे, उसकी स्किन निकाल के उसका पर्स बना लेंगे, उसके जूते बना लेंगे। क्या ज़रूरत है ये सब करने की? क्या ज़रूरत है किसी को टॉर्चर करके, किसी को इतना ज़्यादा टॉर्चर किया आपने? क्योंकि जब भी आप किसी की स्किन से कोई चीज़ बनाते हो ना, तो आपको उस जानवर को जिंदा ही उसकी स्किन निकालनी होती है। तो लेदर बनाने का भी यही प्रोसीजर है कि जो गाय होती है वो जीवित ही होती है। अगर उसके मरने के बाद आप उसकी स्किन निकालोगे तो उसके उसकी लेदर की क्वालिटी अच्छी नहीं होती। ये मुझे एक ऐसे व्यक्ति ने बताया जो लेदर के बिजनेस में थे, और जब तक मुझे क्लैरिटी नहीं थी, एक बार उन्होंने मुझे लेदर की कोई डायरी गिफ्ट करी लेदर कवर के साथ, और मैं जब भी उस डायरी को देखती थी ना तो मुझे एक गंदी सी नेगेटिव फीलिंग आती थी। मैंने उनको वो डायरी रिटर्न कर दी। मैंने कहा ये डायरी मुझे मत दीजिए, मुझे पता नहीं इस डायरी को देख के आप कहते हो इसको यूज़ करो, इसको अपने ऑफिशियल वर्क के लिए रखो। उसमें मेरा नाम तक उन्होंने स्पेशली लिखवाया था, इनिशियल्स के साथ लिखवाया था। लेकिन मैंने कहा मुझे ये नहीं चाहिए। कस्टमाइज थी डायरी, महंगी भी होगी शायद, लेकिन मैंने कहा मुझे ये डायरी देख के कुछ होता है, प्लीज़ आप इसे ले जाइए। लेकिन वो नहीं माने, उन्होंने बोला नहीं भाई अब तो हमने तुम्हें गिफ्ट कर दिया, अब तो तुम इसे रखो। तो मैं इतनी परेशान हो गई, लेकिन फिर भी वो आज भी पता नहीं कहाँ कहीं पड़ी होगी, किसी ने गिफ्ट किया तो मैं अब क्या करती। मैंने उन व्यक्ति से ही बात करनी बंद कर दी। एक दिन मैंने उनसे जान के ही बात पूछी, मुझे ऐसा लगा कि you know out of curiosity कि ज़रा पूछूं तो सही इनके मुंह से क्या निकलता है, और इसी के बेसिस पे डिपेंड करेगा कि अब आगे मुझे इनसे बातचीत रखनी है या नहीं रखनी। तो मैंने उनसे बोला कि ये जो लेदर आप बनाते हैं तो इसके लिए तो आपको एनिमल को बहुत टॉर्चर करना पड़ता है। आपको भैंस का आप बनाते हो या गाय के स्किन से बनाते हो तो उसको तो जिंदा ही उसके जीवित रहते रहते ही उसको स्किन अलाइव करना पड़ता है। तो बोले हाँ, अगर ऐसा नहीं करेंगे तो लेदर थोड़े ना अच्छा बनेगा, क्वालिटी भी तो अच्छी चाहिए ना। तो ये जवाब सुन के मैं इतनी हैरान रह गई। मैंने कहा इस इंसान के अंदर बिल्कुल भी एम्पैथी और सिंपैथी नहीं है, और कितने प्राउडली और कितने मतलब बेशरम की तरह कह रहा है कि भाई अगर अच्छा चाहिए तो फिर तो करना ही पड़ेगा ना, फिर थोड़े ना हम ऐसे कर सकते हैं। तो ऐसे लोगों के अंदर डिविनिटी आ ही नहीं सकती। ऐसे लोगों के अंदर डिवाइन एनर्जी का आना बहुत मुश्किल है, अनलेस उनके साथ भी कोई ऐसी चीज़ हो जाए, कोई ऐसी घटना हो जाए कि जिसकी वजह से, जैसे कैकेयी के साथ होता है बाद में कि एक ऐसा हादसा हो जाता है जिसके बाद कैकेयी की फाइनली आंख खुलती है। उसके बाद उसके अंदर बहुत शर्मिंदगी होती है, बहुत वो अपने आप को कोसती है, बहुत सॉरी सॉरी बोलती, सब कुछ बोलती, सब करती है। तो ऐसा कोई अगर हादसा होता है किसी के साथ तब हाँ सुधार शायद है, लेकिन आप थोड़े ना चाहेंगे कि हर किसी के साथ ऐसा होए। तो मैं तो ये कहती हूँ कि इंसान को पहले ही संभल जाना चाहिए, इससे पहले कि उसके साथ कुछ होए उसको अपनी आंखें खोलनी चाहिए और सोचना चाहिए कि ये जो मैं कर रहा हूँ अपनी लाइफ में, या ऐसी बहुत सी चीज़ें हम जाने अनजाने बहुत से पाप करते हैं एक दिन में, हम सब पापी हैं, यहाँ पे कोई वो नहीं है, प्योर नहीं है, ठीक है। जो जीसस क्राइस्ट की भी हम कहानी सुनते हैं तो ऐसा क्यों कहते हैं कि जीसस क्राइस्ट प्योर थे और उन्होंने सबका सिन अपने ऊपर ले लिया? क्योंकि उन्होंने कोई पाप नहीं किया था। उनका नाम असलियत में जीसस क्राइस्ट नहीं था, उनका नाम नाम के पीछे क्राइस्ट शब्द बाद में लगाया गया था, ठीक है। तो उनका असली नाम कुछ और था, पूरा नाम कुछ और था। हिब्रू भाषा में उन्हें यशुआ कहते थे और इंग्लिश में उसे जोशुआ कहते थे। तो ये जीसस जो था, इसके पीछे की भी एक लंबी कहानी है जो मैं फिर कभी बताऊंगी, इस वीडियो में तो नहीं, किसी और वीडियो में, क्योंकि ऐसे भी बहुत लोग हैं जो धर्म जो होता है ना वो बदलता रहता है। इवन ये हिंदू धर्म में भी बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो पहले कभी नहीं थी, लेकिन कुछ पंडितों ने अपने लालच के, कुछ ब्राह्मणों ने अपने लालच के कारण, अपनी ग्रीड के कारण वो चीज़ें डाल दी और उसका खामियाजा, उसका भुगतान किया बहुत सारे बेचारे गरीब लोगों ने और बहुत से ऐसे लोगों ने। तो मंदिरों में तो हम जाते हैं, बहुत सारा डोनेशन देते हैं, पैसे देते हैं, लेकिन कभी हम ये नहीं पूछते कि ये पैसे कहाँ जाते हैं। और छोटे मोटे मंदिरों की मैं बात नहीं कर रही, मैं बड़े बड़े मंदिरों की बात कर रही हूँ जहाँ पे लोग सोना, चांदी, रुपया, पैसा क्या क्या नहीं देते। तो वो पैसे कहाँ जाते हैं? अगर वो सारे मंदिर भी, मैं तो कहती हूँ लोगों की मदद करने लग जाए ना, तो कोई सड़क पे आपको एक भिखारी नजर नहीं आएगा, कोई बच्चा आपको टॉर्चर्ड नहीं नजर आएगा, कोई औरत आपको अबला नहीं नजर आएगी। लेकिन क्या करें दोस्तों, धर्म का तो सबसे बड़ा व्यापार है इस धरती पे। अब आते हैं कहानी पे फिर से। तो ये चीज़ मैं सिर्फ कहना चाहती हूँ कि अगर आपके अंदर डिविनिटी नहीं आ रही, मैं अपने इंग्लिश वाले चैनल्स में भी कहती हूँ, यहाँ पे तो मैंने अभी शुरुआत की है ये वाले वीडियोस डालना, काफ़ी टाइम तक ये चैनल पे हमने कुछ डाला भी नहीं था। अगर आपके अंदर डिविनिटी नहीं आती है तो उसका कारण यही है कि आप कहीं ना कहीं खुद को बहुत सुपीरियर समझते हो, और कुछ ऐसे भी लोग हैं जो खुद को ही सुपीरियर समझते हैं, यानी कि सिर्फ पैतृक you know पितृसत्ता है, नारी का कोई सम्मान नहीं है। और उसी तरीके से कुछ लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कि इंसान सबसे बड़े हैं और बाकी जानवर या ओशन के जो फिश हो गई, वेल्स हो गई, जो ओशन के भी तो कितने सारे रहने वाले प्राणी हैं ना, उनकी लाइफ भी हमसे बहुत लंबी होती है, बहुत इंटेलिजेंट होते हैं, वो कुछ नहीं है। कुछ ऐसे तो देश हैं जिनका भी मैं जिक्र नहीं करना चाहती, लेकिन वो तो कोई जानवर नहीं छोड़ते, सब खा जाते हैं वो। तो ये कौन सा, मतलब ये क्या कहाँ से आया है, ये कौन सी राक्षसी सभ्यता है जिसमें कि आपके सामने कुछ भी हो आप उसे खा जाते हो बिना सोचे समझे। शरीर में मांस तो कभी डालना ही नहीं चाहिए किसी और का। शरीर के अंदर आपने किसी और का मांस अगर डाला है तो वो एक राक्षसी एनर्जी को आप कर रहे हो। लेकिन पहले भारत में ये नहीं होता था, पहले ये बिल्कुल भी नहीं होता था। ये धीरे धीरे आया है जबकि दूसरी सभ्यता से लोग आने लगे, दूसरे फॉरेन इन्वेडर्स जब आए, वो जब यहाँ पे बसने लगे, उन्होंने अपना खान पीन यहाँ पे स्टार्ट किया। उन्होंने हमसे क्या लिए, हमारे मसाले, हमारे मसाले हमसे ले लिए, जिस जो कि एक्चुअली में मसाले नहीं है, एक्चुअली में ये सब जड़ी बूटियाँ हैं। जितने भी मसाले आपके किचन में यूज़ होते हैं, हल्दी से लेके काली मिर्च से लेके जितने भी मेथी से लेके, ये सब एक्चुअली में जड़ी बूटियां हैं और इनका हमारे शरीर पे और हमारे पेट पे, हमारे गट पे बहुत अच्छा असर होता है। लेकिन उसको अगर आप मांस के साथ मिक्स कर दोगे तो कोई ख़ास वो भी बेचारे कुछ काम नहीं कर पाएंगे, ठीक है। और ये मेरी कोई जजमेंट नहीं है कि कोई नॉनवेज खाता है तो वो बुरा इंसान है या अच्छा इंसान है, उससे क्या फ़र्क पड़ता है। ऐसे भी बहुत लोग हैं जो वेजिटेरियन हैं लेकिन उनकी भी हरकतें तो कोई ख़ास सही नहीं है, ठीक है। तो वेजिटेरियनिज्म आना ज़रूरी है शरीर के अंदर, उससे आपके शरीर को फ़ायदा होगा, आपकी हेल्थ अच्छी हो जाएगी और आपकी आयु लंबी होएगी, आपको बीमारियां कम लगेंगी, आपको ऐसे बहुत से डिजीजेज हैं जिनसे आपको छुटकारा मिल जाएगा अगर आप मांस और शराब का सेवन ख़त्म कर देते हैं अपनी ज़िंदगी से, या कोई भी ऐसी लत। लेकिन उसके साथ साथ आपको दूसरों में दूसरों में आपको ज़िंदगी देखनी है, दूसरों में जीव में आपको हर जीव के अंदर जान होती है, ये आपको देखना है कि मैं कुछ खा रहा हूँ या मैं कुछ पी रहा हूँ तो ये मेरे शरीर में अगर जा रहा है तो इससे मुझे साइंटिफिकली क्या फ़ायदा हो रहा है। अगर आप डीएनए की स्टडी करते हैं तो भी फूड के ऊपर बहुत लोगों ने रिसर्च करी है, ठीक है। तो again as I am saying, इस पे मैं फिर कभी आऊँगी और अगर आपको इस पे डिटेल्ड कुछ जानना है तो आप मुझे कमेंट करके बताइए अगर आपको इस टॉपिक पे इंटरेस्ट आ रहा है। मैं श्योरली इसके ऊपर कुछ ना कुछ आयुर्वेद से लेके, हमारे वेदों से लेके, आयुर्वेद से लेके, चरक संहिता से लेके मैं आपको कुछ ना कुछ डिटेल इन्फॉर्मेशन इसमें ज़रूर दूंगी, जिससे आपका भी फ़ायदा होगा, आपकी फैमिली का भी फ़ायदा हो सकता है और आपकी हेल्थ भी अच्छी हो सकती है। तो अब राम चाहते थे कि सीता वन ना जाए, अयोध्या में रहे। वे इसकी अनुमति दे चुके थे, फिर भी उन्होंने एक और प्रयास किया उनको कन्विंस करने का। सीते, वन का जीवन बहुत कठिन है, न रहने का ठीक स्थान है, न भोजन का ठिकाना, कठिनाइयां कदम कदम पर हैं, तुम महलों में पली हो, ऐसा जीवन कैसे जी सकोगी? सीता ने उत्तर नहीं दिया, मुस्कुरा दी। उन्हें पता था कि राम अपने दिए वचन से पलट नहीं सकते। राम वन जा, जा रहे हैं, राम वन जा रहे हैं, ये समाचार पूरे नगर में फैल चुका था और नगरवासी दशरथ और कैकेयी को धिक्कार रहे थे। कुछ देर पहले तक जहां उत्सव की तैयारियां थी, वहीं उदासी ने घर कर लिया था। सड़कें गीली थीं लोगों के आंसुओं से। सबकी इच्छा थी कि राम सीता वन ना जाएं। वे उन्हें रोकना चाहते थे पर बेबस थे। राम, सीता और लक्ष्मण जंगल जाने से पहले पिता का आशीर्वाद लेने गए और उधर महाराज दशरथ दर्द से कराह रहे थे। तीनों रानियां वहीं थी, मंत्री आसपास थे और मंत्रीगण रानी कैकेयी को अभी भी समझा रहे थे कि महारानी ऐसा मत कीजिए।
क्षुब्ध थे पर तर्क का साथ नहीं छोड़ना चाहते थे। ज्ञान, दर्शन, नीति, रीति, परंपरा सबका हवाला दिया, लेकिन कैकेयी अड़ी रही। राम ने कक्ष में प्रवेश किया तो दशरथ में जीवन का संचार हुआ। वे उठकर बैठ गए। उन्होंने कहा, पुत्र, मेरी मति मारी गई है, मैं वचनबद्ध हूँ, ऐसा निर्णय करने के लिए विवश हूँ, पर तुम्हारे ऊपर कोई बंधन नहीं है। मुझे बंदी बना लो पुत्र और राज संभालो। ये राज सिंहासन तुम्हारा है, केवल तुम्हारा है। तो दशरथ के ऊपर इसीलिए हमको एम्पैथी फील होती है, क्योंकि इतने अपने बेटे से इतना सच्चा प्यार करते थे दशरथ, बहुत प्यार करते थे। लेकिन फिर वही बात है ना, उस ज़माने में ये पेट्रियार्कल सिस्टम बहुत ज़्यादा था कि एक औरत तीन आदमियों से शादी कर सकता है, औरत नहीं कर सकती थी तब भी आदमी कर सकता है, रानियाँ इतनी सारी ला सकता है। तो कहीं ना कहीं ये उसी का खामियाजा भुगता है, भुगतान किया था दशरथ ने। जो कैकेयी से उनकी अटैचमेंट थी, जो पत्नी से उनका प्रेम था, मोह था, उस मोह की वजह से एक पुत्र के साथ भी उनका मोह था। दोनों मोह का टकराव हो गया। और मोह तो होना ही नहीं चाहिए किसी भी रिलेशनशिप में, अटैचमेंट तो होनी नहीं चाहिए, चाहे वो माँ से हो, बाप से हो, भाई से हो, बहन से हो, पति से हो, पत्नी से हो, दोस्त से हो, किसी बिजनेस पार्टनर से हो, पड़ोसी से हो, किसी से भी हो। जहां आपका मोह हो गया ना, आप समझ लो आपने रोना ही है वहां पे। प्यार वही सच्चा होता है दोस्तों जहाँ पे कोई एक्सपेक्टेशन नहीं होती है और कोई अटैचमेंट नहीं होती है। अब मान लो अगर यहाँ पे दशरथ को अटैचमेंट नहीं होती तो वो इतने बीमार ही नहीं पड़ते। वो ये समझते कि मेरा बेटा राम है, बहुत स्ट्रांग है, वो डिवाइन चाइल्ड है, मेरे सारे बच्चे डिवाइन चाइल्ड है, कुछ भी नहीं होगा, मेरा बेटा जाएगा और आएगा। और हो सकता है वो चले भी जाते कभी कभी जंगल में मिलने। वनवास देने का मतलब ये थोड़े ना कि पिता अपने पुत्र से मिल ही नहीं सकता बिल्कुल भी। वनवास तो पुत्र को हुआ है और वनवास दे दिया, इसका मतलब अब राज सिंहासन में उसका कोई कनेक्शन नहीं है। बाद में भरत भी जाते हैं एक बार मिलने, तो एक आधा बार या दो बार शायद मिल भी लेते, या हो सकता है जैसे रावण ने सीता जी का हरण कर लिया था तो हो सकता है दशरथ अपनी सेना भेज देते, कुछ भी हो सकता था। लेकिन इतना ज़्यादा अटैचमेंट हो गया कि फिर वो अपने आप को संभाल नहीं पाए। इसीलिए अटैचमेंट के बिना हमें प्यार करना चाहिए, ये हम दशरथ से सीखते हैं। पिता के वचनों ने राम को झकझोर दिया, वे दुखी हो गए। कोई राम की भी आप सोचिए इस वक्त क्या मतलब पर्सनालिटी है और क्या कैरेक्टराइजेशन है। अगर आप सिर्फ कहानी के रूप से भी देखें कि रातों रात दुनिया पलट गई, लेकिन एक भी मतलब रिएक्शन ऐसा नहीं आया जिसमें कंप्लेन हो, जिसमें गुस्सा हो, जिसमें ये किया तुमने मेरे साथ, वो किया। आजकल तो आप किसी के दस रुपए भी ले लो, तो आपको ऐसे दस हजार गालियां सुनने को मिलेंगी। और यहाँ पे इतना सब कुछ हो गया लेकिन कोई चेहरे पे वो नहीं है। लेकिन पिता से क्या पुत्र प्यार नहीं करता, या माँ से प्यार नहीं करता, या पत्नी से प्यार नहीं करता, या क्या वो कैकेयी से प्यार नहीं करते थे? जिस कैकेयी ने उनको श्राप दिया या ये वर्ड्स कहे, श्राप तो नहीं दिया था, मतलब कि ये वरदान के थ्रू जो भी किया, तो वो कैकेयी से क्या प्यार नहीं करते थे? कैकेयी क्या राम से प्यार नहीं करती थी? लेकिन जब इंसान की मति बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है, विनाश काले विपरीत बुद्धि, जब भी इंसान का बैड टाइम आता है ना तो सबसे पहले उसकी बुद्धि भ्रमित हो जाती है। इसीलिए कई लोग अपने विनाश को एक श्राप के रूप में भी अट्रैक्ट कर लेते हैं कि वो जाके किसी को तंग कर देते हैं, जाके किसी अच्छे इंसान का काम खराब करते हैं, उसको चार गंदे वर्ड्स बोल देते हैं, उसको मिसअंडरस्टैंड करते हैं, मैनिपुलेट करते हैं। और एक होता है मुंह से दिया हुआ श्राप और एक होता है किसी की दुखी आह से निकला हुआ श्राप, ठीक है, वो उसके लिए आपको वर्ड्स भी नहीं चाहिए होते। और अगर कोई बहुत ही स्ट्रांग होता है, जैसे कि श्री राम जी का कैरेक्टर है या हनुमान जी का कैरेक्टर है, तो इन पे तो भैया फिर श्रापों का भी असर नहीं होता। जैसे हनुमान को भी बचपन में श्राप मिला था, राइट, उसी श्राप की वजह से उनकी सारी जो मेमोरी थी, जो पावर्स थी, चली गई थी। लेकिन इतना उन्होंने राम नाम का जाप किया, इतना उन्होंने सेवा करी, इतना अच्छे अच्छे वो जीते रहे कि उनके वो जो श्राप थे वो बेअसर हो गए, ठीक है। तो ऐसा भी होता है। तो इसीलिए we should live our life being really careful of what we do and what we don't do also, okay. So आंतरिक पीड़ा आपको ऐसा करने पर विवश कर रही है, ये उन्होंने अपने ही पिता को समझाया। वे दुखी हो गए लेकिन नीति का साथ नहीं छोड़ा। फिर राम ने बोला, मुझे राज्य का लोभ नहीं है, मैं ऐसा नहीं कर सकता। आप हमें आशीर्वाद देकर विदा करें। विदाई का दुख सहन करना कठिन है पिताश्री, इसीलिए आप इसे और ना बढ़ाएं। इसी बीच रानी कैकेयी ने राम, लक्ष्मण और सीता को वलकल वस्त्र दिए। मतलब देख लो, कपड़े भी दे दिए कि लो भैया ये कपड़े पहनो और निकलो यहाँ से। राम ने राजसी वस्त्र उतार दिए, कोई कंप्लेन, नो कंप्लेन, नथिंग। तपस्वियों के वस्त्र पहने और सीता को तपस्विनी के वेश में देखकर बहुत दुखी हुए सबके सब। महर्षि वशिष्ठ अभी तक शांत थे, उन्हें क्रोध आ गया और उन्होंने कहा, सीता वन जाएगी तो सब अयोध्यावासी उसके साथ जाएंगे। भरत सूनी अयोध्या पर राज करेंगे, यहाँ कोई नहीं होगा, पशु पक्षी भी नहीं। ऐसा उन्होंने उस वक्त बोला गुस्से में। एक बार फिर राम ने सबकी अनुमति मांगी। आगे आगे राम, उनके पीछे सीता और उनके पीछे लक्ष्मण। महल के ठीक बाहर मंत्री सुमंत्र रथ लेके खड़े थे। रथ पर चढ़कर राम ने कहा, महामंत्री रथ तेज निकालिए, तेज चलाइए, क्योंकि जो नगरवासी हैं वो रथ के पीछे दौड़ रहे थे और वो दौड़े भी। फिर राजा दशरथ और माता कौशल्या भी पीछे पीछे गए। सब रो रहे थे, सबकी आंखों में आंसू थे, पुरुष, महिलाएं, बूढ़े, जवान, बच्चे।
मीलों तक नंगे पांव दौड़ते रहे। राम ये दृश्य देखकर विचलित हो गए, भावुक भी हो गए, उनसे ये देखा नहीं जा रहा था। उन्होंने सुमंत्र से रथ की और गति को हाँकने के लिए कहा ताकि लोग हार जाएं और थक कर पीछे छूट जाएं और फिर घर लौट जाएं। और इधर राजा दशरथ लगातार रथ की दिशा में नजरें गड़ाए रहे, खड़े रहे, जब तक जब तक दोस्तों रथ आंखों से ओझल नहीं हो गया तब तक देखते ही रहे। जब रथ दिखना बंद हुआ तो वो धरती पे गिर पड़े। रथ दिन भर दौड़ता रहा और वन अभी भी दूर था। तमसा नदी के तट पर पहुंचते पहुंचते शाम हो गई और फिर वनवासियों ने रात वहीं बिताई। अगली सुबह वे दक्षिण दिशा की ओर चले, हरे भरे खेतों के बीच से। गोमती नदी पार करके राम, सीता और लक्ष्मण सई नदी के तट पर पहुंचे। महाराज दशरथ के राज्य की सीमा वहीं समाप्त होती थी और राम ने मुड़कर अपनी जन्मभूमि को देखा और उसे प्रणाम किया और कहा, हे जननी, अब चौदह वर्ष बाद ही तुम्हारा दर्शन कर सकूंगा। तो दोस्तों यहाँ पे हम इस भाग को पॉज करते हैं। मेरा बस चले तो मैं पूरी रामायण आपको एक ही दिन में सुना दूं, क्योंकि इतनी इंटरेस्टिंग है जैसे कि मैंने कहा। तो यहाँ पे पॉज लेते हैं और फिर अगले भाग में मैं आपसे फिर मिलूंगी। तब तक के लिए जय Shri Ram, one love and peace out.